जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने परिवार में। कैसे हैं आप लोग बताइए। राधे राधे भाई, सभी को राधे राधे। चलिए बहुत शानदार, तो सारे के सारे हमारे दोस्त जो हैं वो लाइव हैं और आज बहुत कुछ अच्छा सीखने वाले हैं हम। आज मैंने आप लोगों के लिए काफ़ी बेहतरीन क्वेश्चंस मैंने ढूंढे हैं, ठीक है। तो स्वागत है आपका सबसे पहले तो इस Mahabharat Batch में, और इस बैच में हम number system में आज जो हम टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो टॉपिक का नाम है रिमाइंडर, ठीक है। सॉरी, हाँ, वो टॉपिक का नाम हमारा क्या है, रिमाइंडर। यानी एक तरीके से जब हम किसी संख्या को भाग करेंगे तो रिमाइंडर पर हमारे कितने तरह के सवाल बन सकते हैं। असल में अगर हम बात करते हैं तो देखो number system अपने आप में एक बहुत बड़ा टॉपिक है और इस टॉपिक में अगर हम जानें तो सही काफ़ी सारे, जैसे यूनिट डिजिट हो गया, divisibility हो गया, रिमाइंडर हो गया, और भी काफ़ी सारे ऐसे ऐसे टॉपिक है, लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो दो ही हैं, एक है divisibility और दूसरा है हमारा रिमाइंडर। रिमाइंडर पर काफ़ी तरीके से क्वेश्चन आते हैं। अगर आप पिछले कुछ सालों का इतिहास उठा के देखेंगे, ठीक है, जिसमें सीजीएल हो गया, सीएचएसएल हो गया, सीपीओ हो गया, एमटीएस हो गया, काफ़ी सारे जो पेपर्स हो गए, तो इनमें रिमाइंडर से काफ़ी तरीके के क्वेश्चन हमारे पूछे गए हैं मेरे भाई, ठीक है। तो यहाँ पर हम सभी तरह के सवालों को देखने वाले हैं, सभी तरह के क्वेश्चंस को हम देखेंगे, समझेंगे, उसके पीछे के कंसेप्ट को हम जानेंगे। उसके पहले फटाक देना जो है वीडियो को हर जगह पर शेयर कर दीजिए मेरे भाई, हर जगह पे, ठीक है। यूट्यूब पे, अ, अपने मतलब एक तरीके से टेलीग्राम पर, व्हाट्सअप पे, फेसबुक पे, हर जगह पे शेयर कर दीजिए। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये क्लास है, ठीक है। चलिए तो हम शुरू करते हैं आज के सेशन को लेकर, और आज का सेशन काफ़ी ज़्यादा हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, रिमाइंडर शेषफल टू। छोटी छोटी बातें जो हम आपको बताएंगे बड़े ध्यान से सुनते चलिएगा, तभी पूरे सेशन में मज़ा आएगा आपको। और हर जगह पे वीडियो को शेयर कर दीजिए भाई, <clears throat> ठीक है। आ जाइए, तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं यहाँ पर पहले क्वेश्चन से। इसका ऑलरेडी मैंने एक क्लास करा रखा है, तो जिन्होंने पिछली क्लास नहीं देखी है वो मेरी पिछली क्लास ज़रूर देख लेना मेरे भाई, ठीक है। आ जाओ, क्वेश्चन में कहा है जब 27 के पावर 27 प्लस 27 को हम 28 से विभाजित करेंगे तो शेषफल कितना होगा। देखिए मैं शुरू में आपको बता देता हूं कि सवालों का जो लेवल होगा वो मैं धीरे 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 करके आपको अपर लेवल तक लेके चलूंगा। काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं हमारे पास, अगर आप देखेंगे तो पहले थोड़े से बेसिक सवाल मैंने रखे हैं ताकि आप थोड़ा रिमाइंडर से फैमिलियर हो जाएं, और फिर उसके बाद हमने अच्छे अच्छे सवालों को रखा है। जैसे अगर आप देखेंगे तो ये क्वेश्चन दो काफ़ी बढ़िया सवाल है, और सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल का पेपर दो, 2023 में हुआ है, अभी उसके क्वेश्चंस मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ। अभी हमारा अप्रैल का महीना चल रहा है और मार्च में ये पेपर हुआ था, छब्बीस, अ, छब्बीस फरवरी को ये पेपर हुआ था, मार्च में आंसर की भी आई थी। और मुझे ये क्वेश्चन number system का उसके अंदर काफ़ी अच्छा लगा। दो सवाल थे इसके अंदर जो काफ़ी ज़बरदस्त ज़बरदस्त थे, और ये दोनों हेड कांस्टेबल के क्वेश्चन हम लेकर आए हैं।
ऐसे सवालों का सीधा संभावना होता है आपके पेपर में पूछे जाने का, तो हम इन लेवल तक भी चलेंगे, बढ़िया बढ़िया सारे के सारे मेन से लेकर प्री तक के सभी सवालों को करेंगे। बस सेशन को आप लाइक करिए और फटाफट हर जगह पे शेयर करना मेरे भाई शुरू कर दीजिए, ठीक है। तो रिमाइंडर की बात करते हैं तो सबसे पहले रिमाइंडर के बारे में हम छोटी सी चीज़ सीखते हैं और वो हमारा क्या है। देखिए, जब भी किसी संख्या को हम किसी भी संख्या से भाग करते हैं और जो बच जाता है उसे हम क्या कहते हैं, तो उसे मेरे भाई हम रिमाइंडर कहते हैं। जैसे मान लीजिए कि अगर हमने 27 को भाग किया है और किसके साथ भाग किया है, 5 के साथ भाग किया है, तो 5 इसे कितनी बार में काटेगा, 5 बार में, और कितना कट जाएगा, 25, तो हमारा बचेगा कितना, 2। जो बच जाता है उसे हम क्या कहेंगे, तो उसे हम यहाँ पे रिमाइंडर कहेंगे, उसे हम यहाँ पर मेरे भाई शेषफल कहते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन में क्या होता है कि दो तरह के सवाल पूछे जाते हैं। या तो आपसे ये कह देगा कि फलानी संख्या फलानी संख्या से कट रही है, अगर कोई संख्या किसी से कट जाती है इसका मतलब वहां पर क्या रहता है कि वो मेरे भाई कुछ भी रिमाइंडर नहीं देगा। तो हमें कई सारे सवालों में चेक करना होता है कि वो संख्या उससे कट रही है या नहीं कट रही है तो रिमाइंडर जीरो, और नहीं कट रही है तो कितने का रिमाइंडर दे रही है। ऐसे ही तो पार्ट वन में मैंने काफ़ी कुछ बता रखा है, जिन्होंने पार्ट वन नहीं देखा है Mahabharat Batch का हमारा प्लेलिस्ट है, जाके वहां से देखिएगा। अभी शुरुआत करते हैं पार्ट टू से। तो जैसे इस सवाल में कहा गया कि 27 के पावर 27 जमा 27 को हम 28 से अगर विभाजित करते हैं तो रिमाइंडर हमारा कितना होगा। अब यहाँ पर अगर हम देखें तो जैसे मानिए 27 है, उसका पावर कितना है, 27 है, और इसको हमें डिवाइड करना है, किससे डिवाइड करना है, 28 से डिवाइड करना है, तो मेरे भाई रिमाइंडर कितना होगा। रिमाइंडर दो प्रकार के होते हैं, इस बात को जानो, एक पॉजिटिव रिमाइंडर होता है, एक नेगेटिव रिमाइंडर होता है। उदाहरण के तौर पे अगर मान लीजिए कि अगर हम यहाँ पर 13 को डिवाइड करें या एक तरीके से अगर हम 15 को डिवाइड कर रहे हैं 4 के साथ, तो दो प्रकार का रिमाइंडर आएगा। एक तो मेरे भाई हम ऐसा कह सकते हैं कि 4 का 3 गुना 12 होता है, 12 होता है तो कितना बच जाएगा, 3 बच जाएगा। या हम ऐसा कह सकते हैं कि 4 का 4 गुना 16 होता है और 16 में कितने की कमी है, 1 की कमी है, तो माइनस वन होगा। यानी दो प्रकार के रिमाइंडर, एक हमारा पॉजिटिव और दूसरा हमारा क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा। उसी तरीके से अगर हम बात करें तो ये संख्या को हम 28 से भाग करें तो रिमाइंडर हमारा क्या होगा। तो यहाँ पर आप इसको देखिए तो ये दोनों अलग-अलग तरीके से दोनों पार्ट्स को डिवाइड करेगी। एक बार 28 इसे डिवाइड करेगा, एक बार 28 हमारा इसे डिवाइड करेगा। तो हम यहाँ पर क्या बोलेंगे, हम बोलेंगे सर 27 का पावर जो 27 है उसे एक बार 28 डिवाइड करेगा और उसके बाद यहाँ पर दूसरा वाला जो 27 है एक बार 28 उसे डिवाइड करेगा। अगर हम यहाँ देखेंगे तो देखिए 28 जो 27 को डिवाइड करेगा तो यहाँ ऐसा कह सकते हैं कि इसके पास माइनस वन की कमी है, बताइए कह सकते हैं कि नहीं। अगर इसके पास एक और रहता तो ये 28 से कंप्लीटली डिविजिबल हो जाता, लेकिन इसके पास एक नहीं है, यानी ये क्या है तो माइनस वन है, और माइनस वन का पावर हमारा कितना है तो माइनस वन का पावर सत्ताईस है। उसी तरीके से अगर हम यहाँ बात करें तो यहाँ पर कितने की कमी है तो माइनस वन की कमी है, तो यहाँ माइनस वन लिख देंगे। माइनस वन का पावर जब इवन रहता है ना तो वो प्लस वन बन जाता है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो माइनस वन का पावर आपका ऑड है, तो माइनस वन का पावर ऑड है तो कितना होगा माइनस वन, और यहाँ कितना होगा माइनस वन, कुल मिलाकर हमारा हो जाएगा माइनस टू मेरे भाई।
कुल मिलाकर हमारा रिमाइंडर कितना हो जाएगा? माइनस टू। लेकिन इस बात को पूरे जीवन ध्यान रखिएगा कि कभी भी रिमाइंडर जो होता है वो माइनस में नहीं होता, मतलब उसका आंसर हम माइनस में नहीं देते हैं। तो अगर हम माइनस में नहीं देंगे तो हम करेक्ट आंसर कितना देंगे? तो कभी भी अगर आपका रिमाइंडर माइनस में है तो जितना भी आए उसको जोड़ दीजिएगा किसके साथ, तो उसके डिवाइजर के साथ। तो माइनस दो प्लस अट्ठाईस यानी कितना हो जाएगा? छब्बीस। इस सवाल का करेक्ट आंसर होगा option number D for Devsena. ठीक है, ऑप्शन नंबर डी फॉर क्या होगा? Devsena is the correct. अब यहाँ देखिए, अब यहाँ देखिए सवाल में क्या कहा गया, तो इसी तरीके से हम जो है इसको डिवाइड करेंगे। तो यहाँ माइनस वन का पावर सत्ताईस था, यहाँ माइनस वन था, तो कुल मिलाकर कितना हो गया? माइनस टू। तो आगे से कभी भी रिमाइंडर अगर आपका माइनस में आता है तो आप क्या करेंगे, उसको अपने डिवाइजर के साथ जोड़ देंगे और ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन एक और चलते हैं इसी टाइप पर, एक और सवाल को हम सीखते हैं, क्या कहा गया वो देखिए। सतहत्तर का पावर सतहत्तर और प्लस हमारा सतहत्तर, जब हम उसको 78 से डिवाइड करेंगे तो हमारा रिमाइंडर कितना आएगा? सेम कंसेप्ट है, सेम बात है, मुझे लग रहा है इसका आंसर आप लोग फटाक देना दे सकते हैं। जल्दी से कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दीजिए, आप बताइए क्या बोलेंगे। बोलेंगे सर देखिए 77 के पावर 77 को डिवाइड करना है और प्लस किसको करना है? 77 को, और हमें किससे डिवाइड करना है? 78 से। तो मेरे भाई 78 इससे भी डिवाइड करेगा, 78 इससे भी डिवाइड करेगा। जब 78 इसे डिवाइड करेगा तो कितने की कमी है? तो बोलोगे सर माइनस वन की कमी है, और पावर कितना है? 77। जब 78 इसे डिवाइड करेगा तो कितना हो जाएगा? Minus one. माइनस वन का पावर जब भी ऑड होता है ना, तो इस बात को ध्यान रखना, माइनस वन का पावर ऑड कितना हो जाएगा? Minus one. तो यानी यहाँ पर कितना आ जाएगा? माइनस वन आ जाएगा, और यहाँ भी कितना आ जाएगा? माइनस वन, या कुल मिला कितना? Minus two. तो हमारा करेक्ट आंसर कितना हो जाएगा? तो करेक्ट आंसर में अगर हम बात करें तो यहाँ बोलेंगे माइनस में जो भी आया उसमें हम जोड़ देते हैं किसको, उसमें हम प्लस वाले को जोड़ देंगे, यानी हम अपने डिवाइजर को जोड़ देंगे। तो करेक्ट आंसर कितना हो जाएगा? 76। तो कभी भी रिमाइंडर आपका जितना भी माइनस में आता है उसमें अपने डिवाइजर को आपको जोड़ना है, वो जो आएगा वही हमारा करेक्ट आंसर होगा। तो क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, यानी चंदू के चाचा। बहुत अच्छी बात है भैया, चाचा विधायक है हमारे। चलिए आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन पर, ऐसे ही बढ़ते हैं और अगला सवाल हम देखते हैं। धीरे धीरे करके है ना अपने लेवल को बढ़ाते चलेंगे, सवालों को सीखते चलेंगे। सीजीएल का 9 दिसंबर 2022 प्री में एक प्यारा सा पूछा गया सवाल, क्या कहा गया यहाँ पर कि 19 के पावर 19 और 20 को अगर हम 18 से विभाजित करते हैं तो हमारा शेषफल क्या होगा? 19 के पावर 19 प्लस 20, 19 का पावर 19 और प्लस हमारा कितना हो जाएगा? 20 हो जाएगा। हम इसे किससे डिवाइड करने की बात कर रहे हैं? 18 से भाग करने की बात कर रहे हैं। तो सेम बात है कि 18 एक बार इसको डिवाइड करेगा, 18 एक बार इसको डिवाइड करेगा। अगर 18 इसे डिवाइड करेगा तो 18 इसे डिवाइड करेगा तो 18 का एक गुना 18 होता है, कितना बचेगा मेरे भाई? तो बोलोगे सर एक बचेगा।
देखो 19 को जब आप 18 से भाग करोगे तो आपका रिमाइंडर कितना बचने वाला है, तो बोलोगे सर 18 का एक गुना 18 होता है, शेषफल हमारा एक बचेगा। तो यहाँ पर हम बोलेंगे शेषफल हमारा कितना बच गया, एक, और एक का पावर कितना हो जाएगा, 19। उसी तरीके से 18 से जब इसे भाग करोगे तो शेषफल कितना बचेगा, 2। एक का पावर दुनिया में चाहे जितना मर्जी रखना है रख लो, 1 ही आएगा, और वन प्लस टू हमारा कितना हो जाएगा, तो वन प्लस टू हमारा ऑप्शन नंबर ए, और ऑप्शन नंबर ए से क्या हो गया, असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर। क्लियर है भाई, कोई दिक्कत की बात है? चलिए, तो छोटी छोटी बातों का ध्यान रखते हमें चलना है, समझते चलना है, बाकी सवाल तो ऑटोमेटिक बनते चले जाएंगे। आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। इकहत्तर का पावर तिरासी और तिहत्तर का पावर तिरासी, उसे अगर हम भाग करते हैं छत्तीस के साथ तो ये हमारा रिमाइंडर कितना होगा। अब देखो कई बार है ना सवाल आपको डायरेक्ट नहीं दिखेंगे, जैसे आपको डायरेक्ट छत्तीस के साथ रिलेशन नहीं दिख रहा है, लेकिन हाँ इतना ज़रूर होगा कि छत्तीस के किसी मल्टीपल के साथ आप अपने रिलेशंस बना पाओगे। ठीक है, जैसे अगर हम बात कर रहे हैं यहाँ पे तो क्या हो जाएगा, 71 का पावर कितना है हमारा, तो 83 है, और उसके बाद 73 का पावर हमारा कितना है, तो 73 का पावर 83 है। हम इसे किससे भाग करने की बात कर रहे हैं, तो हम इसे 36 के साथ भाग करने की बात कर रहे हैं। पीछे वाले सवालों में भी एक बड़ा ज़बरदस्त ट्रिक लगता है, लेकिन <clears throat> हम आपको यहाँ पर वो बता देंगे। तो सबसे पहले इस सवाल को करने का एक मेथड नंबर वन है, और मेथड नंबर वन क्या है वो जानिए। एक हम आपको मेथड नंबर वन बता देंगे और एक हम आपको मेथड नंबर टू बता देंगे। पहली बात मेरे भाई देखो यहाँ पर 36 हमारा इसको भी डिवाइड करेगा, 36 हमारा इसको भी डिवाइड करेगा। 36 का एक गुना क्या होता है, 36 होता है, और 36 का दो गुना कितना होता है, तो 36 का दो गुना हमारा बहत्तर होता है, 72। तो ये हमारा 72 से कम है कि ज़्यादा है, तो बोलोगे सर कम है, और कितने की कमी है, तो बोलोगे सर एक की कमी है। यानी वही बात है ना कि जब हम 71 को डिवाइड करेंगे और किसके साथ करेंगे, 36 के साथ करेंगे, तो अगर हम बात करते हैं रिमाइंडर में तो 36 का दो गुना बहत्तर होता है, यानी कितना आएगा, माइनस वन। प्लस में हम इसीलिए नहीं लेते हैं क्योंकि वो पावर अपने आप में बड़ा होते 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 काफ़ी बड़ा हो जाएगा, जो कि हमारे लिए सही नहीं है। तो अगर हम इसे भाग करें तो यहाँ माइनस वन, माइनस वन का पावर कितना हो जाएगा, एटी थ्री। छत्तीस का दोगुना बहत्तर होता है और वो कितना हो जाएगा, वन का पावर एटी थ्री। अब देखो यहाँ पे ये मत सोचना कि माइनस और प्लस है, आपको उतना फोकस नहीं करना, आपको ये देखना है माइनस का जो पावर है वो ऑड है कि इवन है। ये माइनस का पावर ऑड है, अगर माइनस का पावर ऑड है तो कितना हो जाएगा, माइनस वन। और अगर माइनस का पावर इवन रहता, जैसे 84 हो गया, 20 हो गया, 40 हो गया, तो हमारा क्या हो जाता है, तो हमारा यहाँ पर क्या हो जाता है, इवन आ जाता है। तो माइनस का पावर अगर ऑड है तो माइनस वन और प्लस हमारा कितना हो जाएगा, वन, मिलकर कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। तो जैसा कि मैंने आपको बताया ये हमारा मेथड नंबर वन है। अब इसके बाद हम आपको मेथड नंबर टू भी बताएंगे, वो भी समझाएंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। धीरे धीरे लेवल बढ़ेगा, टेंशन मत लो यहाँ पे।
ठीक है, अब आपको यहाँ पर एक छोटी सी बात को सीखना है, और छोटी सी बात आपको क्या सीखना है कि a का पावर n हो गया और b का पावर n हो गया। अगर हम इसे a प्लस बी से डिवाइड करें तो क्या होगी स्थिति यहाँ पे, ये समझने की आवश्यकता है। मेरे भाई दो केसेस बनते हैं यहाँ पे कि या तो a प्लस बी से ये डिविजिबल हो पाएगा या a प्लस बी से ये डिविजिबल नहीं हो पाएगा। तो आपको समझाते हैं, जैसे अगर यहाँ पर है ना, मैंने कहा ना दो केसेस बनते हैं। पहला केस आपका ये बनता है कि n आपका ऑड है कि इवन है। अगर मेरे भाई n एक ऑड है और यहाँ पर n नाम की संख्या अगर इवन है, अगर मेरे भाई n नाम की संख्या ऑड है ना तो ये a प्लस बी से कट जाएगा, और n नाम की संख्या अगर इवन है तो मेरे भाई ये नहीं कटेगा। समझ गए मेरी बात को? एग्जाम्पल के तौर पे देखिए यहाँ पे समझा रहे हैं, जैसे कई बार ऐसा सवाल पूछा भी जाता है। एग्जाम्पल जैसे मान लीजिए कि अगर कल के दिन यहाँ पर ये कह दें कि तीन का पावर मान लीजिए थर्टी सेवन और प्लस यहाँ पर पाँच का पावर थर्टी सेवन, ये मेरे भाई किससे डिविजिबल है? तो देखो a का पावर n प्लस b का power n is always divisible by a plus b अगर n की वैल्यू ऑड है। क्या 37 ऑड है? तो बोलोगे हाँ सर, यानी ये 37 अगर ऑड है तो ये 3 प्लस फाइव हमारा 8 से क्या होगा, डिविजिबल होगा। लेकिन अगर वहीं पर हम यहाँ क्वेश्चन में ये सेट कर देते हैं और बोल देते हैं तीन का पावर 36 और प्लस पाँच का पावर 36, अब बताओ यहाँ पर क्या ये 8 से डिविजिबल है? तो बोलोगे सर a का पावर n प्लस b का power n is not divisible by a plus b। कब? जब यहाँ a, ये जो पावर है ये हमारा इवन होगा। तो पावर अगर इवन है तो मेरे भाई ये 8 से मेरे भाई बिल्कुल भी नहीं कटेगा। समझ गए इस बात को यहाँ पर? तो हमने यहाँ पर क्या कहा कि ये हमारा 8 से तब कटेगा जब पावर हमारा ऑड है, और ये हमारा 8 से नहीं कटेगा जब पावर हमारा इवन है। तो उसी तरीके से हमें इस बात को समझना था कि जो पिछला क्वेश्चन हम लोगों ने किया इसका मेथड नंबर टू हो सकता था, और मेथड नंबर हमारा टू क्या हो सकता था? तो मेथड नंबर टू मेरे भाई यहाँ पर ये हो सकता था कि इतना हमें फोकस नहीं करना है। क्वेश्चन में कहा कि ये संख्या कितने से कटेगी, तो a का पावर n प्लस b का पावर n, ये जो होगा हमारा डिविजिबल होगा किससे, तो a प्लस बी से। तो 71 और 73 हमारा कितना हो जाएगा, तो 144, और 144 जो है क्या हमारा 36 से जा रहा है, तो जी हाँ ये 36 का मेरे भाई चार गुना है। कितना गुना है, चार गुना है। और जब 36 हमारा 144 को काट देगा तो रिमाइंडर कुछ बचेगा, तो बोलोगे नहीं सर, इसलिए करेक्ट आंसर कितना होगा, ऑप्शन नंबर ए होगा। कोई दिक्कत की बात है <clears throat> बताइए। ठीक है, तो हमने क्या कहा, a का पावर n प्लस b का power n is always divisible by a plus b जब n की वैल्यू हमारी क्या हो, ऑड हो। ठीक है, आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, थोड़ा थोड़ा करके और आगे बढ़ते हैं। सेम तरीके से यहाँ पर भी कहा गया है व्हेन ए का पावर n प्लस बी का power n is divided by 32, तो ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए पीजीडब्ल्यू है, मेरे तरफ से आप लोग ले लीजिए और इस क्वेश्चन को आप लोग सॉल्व करिएगा, ठीक है। और साथ में इस क्वेश्चन का आंसर भी आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिएगा कि इसका सही उत्तर क्या होगा, ठीक है। चलिए मेंस का क्वेश्चन था हमारा, ये मेंस में पूछा गया था, ठीक है भाई। आ जाओ, चलो आकर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला सवाल, जब m के पावर 12 माइनस वन को m प्लस वन द्वारा विभाजित किया जाता है तो हमारा शेषफल क्या होगा? इसका भी एक सॉल्यूशन है। देखो, कभी भी किसी भी इक्वेशन को किसी भी इक्वेशन से अगर भाग करने की बात करता है तो वैसी स्थिति में हम क्या करते हैं, तो वैसे किसी में सबसे पहला जो काम रहता है वो ये रहता है, जैसे मैंने अगर मान लीजिए आपको ये कह दिया कि यार टू एक्स स्क्वायर है ना, two x square plus three x plus five जो है ये संख्या, या मान लीजिए कि ये एक इक्वेशन है और इस इक्वेशन को हम x प्लस वन से डिवाइड करेंगे तो क्या रिमाइंडर बचेगा। दुनिया का हम कोई भी आपको इक्वेशन दे देते हैं और बोलते हैं कि उसको किसी दूसरे इक्वेशन से डिवाइड करने पर रिमाइंडर क्या आएगा। तो वैसे सवालों का सिंपल सिंपल एक मतलब पॉलिनोमियल का एक लंबा चौड़ा भाषण है, हम उस भाषण को थोड़ा आसान करके आपको समझाते हैं। उतना कुछ नहीं करना होगा आपको, जिससे भाग करना है ना आप उसको क्या करो, जीरो के बराबर रख दो। जैसे कहा गया कि इस संख्या को हम m प्लस वन से डिवाइड करना चाहते हैं, तो m प्लस वन से डिवाइड करना चाहते हैं ना, तो आप यहाँ पर सबसे पहला काम करिए और वो काम यहाँ ये करिए कि आप m प्लस वन को मेरे भाई जीरो रख दीजिए। तो m की वैल्यू हमारी कितनी हो जाएगी, m की वैल्यू माइनस वन हो जाएगी। M की वैल्यू हमारी कितनी हो जाएगी मेरे भाई, तो माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। अब उसके बाद अगर हम बात करते हैं तो हमें क्या करना है, तो बोला गया यार इस संख्या को तुम डिवाइड करो m प्लस वन से। तो सबसे पहली बात मैंने आपसे ये कहा था कि कभी भी किसी भी चीज़ को किसी से भी अगर भाग करना हो तो आप जिससे भाग करते हैं पहले उसको ज़ीरो रखो। तो m प्लस वन को मेरे भाई क्या रख दो, ज़ीरो। तो m की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस वन। आप जो भी आपकी m की वैल्यू आएगी ना उसको आप इसके अंदर रख दीजिए। तो आपको पता करना है m का पावर 12 माइनस वन, तो आप यहाँ पर क्या करेंगे, तो बोलेंगे सर m की वैल्यू को यहाँ रख दे रहे हैं, तो माइनस वन का पावर बारह और कितना हो जाएगा, माइनस वन। अगर माइनस वन का पावर इवन है तो मेरे भाई कितना आएगा, वन, और अगर माइनस वन का पावर ऑड है तो मेरे भाई कितना आने वाला है, ऑड आने वाला है। वन माइनस वन हमारा कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी। और सी से जल्दी जल्दी प्यारे प्यारे वो क्या बताओ मेरे भाई, Ankush Dalal, Bhavendra Singh, study river, Mausami, twins, Sanjeev, Tunnu, बताइए मज़ा आ रहा है, बहुत शानदार। जीपी इंग्लिश एडुकेयर सर, मैं कर्नाटक से आपकी वीडियो देखता हूँ। चलो यार बहुत अच्छी बात है यार, बहुत शानदार, ठीक है ना। आ जाइए। तो जैसे इस सवाल में कहा गया ना कि इस संख्या को m प्लस वन से डिवाइड करना है, जिससे भी डिवाइड करना हो उसको पहले ज़ीरो रखेंगे, जो वैल्यू आएगा उसको उस इक्वेशन में रख देंगे, आपका आंसर आ जाएगा।
ठीक है, आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन हम बढ़ते हैं। सी एच एस एल का एक प्यारा सा छोटू मोटू क्वेश्चन है हमारा, और इस सवाल में हमसे कहा गया है यहाँ पे कि यदि दो के पावर चौबीस माइनस वन को अगर हम सात से विभाजित करते हैं तो हमारा शेषफल कितना होगा। ठीक है, दो के पावर चौबीस माइनस वन को अगर हम सात से विभाजित करें तो हमारा शेषफल कितना होगा। अब यार मुझे है ना दो का पावर चौबीस भी चाहिए और माइनस वन भी चाहिए, और मैं दोनों को किससे डिवाइड करना चाहता हूँ, सात से, यानी सात इसे भी डिवाइड करेगा, सात इसे भी डिवाइड करेगा। तो अगर मेरे भाई सात इसे डिवाइड करेगा तो स्थिति क्या होगी, सात इसे डिवाइड करेगा तो स्थिति क्या होगी। अब ऐसे समझिए, अगर मैं डायरेक्ट यहाँ भाग करूँगा दो को सात से तो ये मेरे लिए बड़ा मुश्किल वाला काम हो जाएगा, क्योंकि भाई रिमाइंडर फिर पाँच बचेगा, पाँच का पावर चौबीस, ये बहुत मुश्किल होता है। तो हम लोग कभी डायरेक्ट ऐसे भाग नहीं करते हैं। हम कभी भी अगर यहाँ भाग लगाते हैं ना तो हम दो का कोई ऐसा पावर ढूंढते हैं जो सात के मल्टीपल से या तो एक ज़्यादा हो या एक कम हो। पहले क्या होता था, रिमाइंडर में बड़े हाई लेवल के क्वेश्चन आते थे, फर्मैट थ्योरम, कारपेट थ्योरम और पता नहीं क्या क्या, और बड़ा सा ssc ने है ना आसान कर रखा है इन चीज़ों को लेकर। तो हमें छोटी छोटी बातें समझना है। तो हमें यहाँ पर दो का एक ऐसा पावर ढूंढना है जो सात के पहाड़े से कम हो या सात के पहाड़े से एक ज़्यादा हो। तो पहले दो का पावर एक जो होता है वो हमारा क्या होता है, दो होता है। दो का स्क्वायर कितना हो जाता है, चार। दो का हमारा जो क्यूब होता है वो हमारा कितना होता है, आठ होता है। ये देखोगे ना तो ये सात के टेबल से एक ज़्यादा है, यानी यही वाला पावर हमें चाहिए था, यानी दो का पावर कितना चाहिए, दो का पावर हमें तीन चाहिए मेरे भाई। समझ गए इस बात को यहाँ पर। तो दो का पावर हमें कितना चाहिए, तो दो का पावर हम तीन लेंगे, और अगर मान लीजिए चौबीस को तीन से भाग करिए तो आठ कितना बचेगा, तो आठ बचेगा, डिवाइडेड बाई कितना, सेवन। एक को जब सात से भाग करेंगे ना तो रिमाइंडर आपका वन ही आएगा, उससे ज़्यादा नहीं आएगा। एक को सात से भाग करो एक आएगा, दो को सात से भाग करो दो आएगा, वही वाली बात है। अब अगर आप यहाँ देखते हैं तो देखिए मेरे भाई ये हमारा आठ हो गया, ठीक है, और इसको किससे भाग किया, सात के साथ भाग किया, रिमाइंडर यहाँ कितना है, वन है। जब आठ को सात से भाग करोगे तो रिमाइंडर आपका कितना आएगा, तो बोलोगे सर वन आएगा। जब हम आठ को सात से भाग करेंगे तो रिमाइंडर कितना आएगा, वन, और वन का पावर दुनिया में चाहे जो मर्जी रख लीजिए आना तो वन ही है, तो वन माइनस वन हमारा करेक्ट आंसर कितना हो जाएगा, जीरो। जीरो का मतलब कौन सा ऑप्शन हो गया, सी हो गया। और आप ऑप्शन सी मत बताया करो, सी से एक अच्छा वोकैब बताया करो, कारण हम बताते हैं ताकि उससे क्या रहेगा, काफ़ी सारी चीज़ें आप लोगों को है ना, मतलब वोकैबुलरी भी आप लोगों का इस सेशन में रिवाइज होता रहेगा। ठीक है, ये ए बी और सी बेहतर है कि उसके जगह पे कोई अच्छा सा सी से वोकैबुलरी बताए ताकि फ़ायदा होता रहे। ठीक है, हाँ जी, बहुत शानदार। और स्पेलिंग मिस्टेक भी सुधरेंगे आप लोगों के। आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। Which one of the following number is a divisor of इतना, इनमें से कौन सी संख्या ऐसी है जो इसको काट सकती है, जो मेरे भाई इसको डिवाइड कर सकती है, यानी कहने का मतलब जो इसको डिवाइड करे तो रिमाइंडर जीरो देगी। तो सबसे पहले है ना, इसमें सबसे छोटी संख्या अपन उठाते हैं, जैसे मान लो हमने आठ उठा लिया और अब हम इसमें डिवाइड करके देख रहे हैं कि उनचास का पावर पंद्रह है, इसमें से माइनस वन, और हम इसे किससे डिवाइड करेंगे तो हम मेरे भाई इसको आठ से डिवाइड करके देखते हैं।
अगर मेरे भाई रिमाइंडर जीरो आ गया तो करेक्ट ऑप्शन आठ होगा, अगर नहीं आया तो फिर हम दूसरे ऑप्शंस को चेक करेंगे। देखो आठ का छः गुना कितना होता है? अड़तालीस, यानी ये अड़तालीस से कितना ज़्यादा है तो एक ज़्यादा है, और एक का पावर पंद्रह माइनस वन, क्योंकि आठ इसको डिवाइड करेगा तो वन आएगा और आठ इसको भी डिवाइड करेगा तो वन आएगा, बीच में माइनस है। एक का पावर जो मर्जी रखना है रख लो, वन आएगा, और यहाँ पर कितना आएगा? वन, टोटल वैल्यू कितनी आ गई? जीरो। और मैंने कहा था कि यदि रिमाइंडर जीरो आ गया, इसका मतलब ये संख्या इसको पूर्ण तरीके से विभाजित कर रहा है, और पूर्ण तरीके से इसका मतलब विभाजित कर रहा है तो करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा? सी होगा। तो चलिए अब सी से दूसरा वाला शब्द बताइए, पहला वाला तो आपने ऑलरेडी बता रखा है, ठीक है, बताइए जल्दी से। आ जाओ भाई, अभी सारे बेसिक वाले क्वेश्चंस हम लोग कर रहे हैं, फिर धीरे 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 अच्छे सवालों की तरफ बढ़ेंगे। सी फॉर शायरी, बहुत शानदार, बहुत शानदार। सी फॉर काम। आ जाओ भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ देखते हैं। कहा गया है जब सात के पावर बयालीस को अड़तालीस से विभाजित किया जाए तो शेषफल ज्ञात करो कितना होगा। अब देखो यार, सात का पावर कितना हो गया तो सात का पावर बयालीस हो गया, और इसको मैं किससे डिवाइड करने की बात कर रहा हूँ? अड़तालीस से। अब मैं आपको एक छोटी सी बात समझाना चाहता हूँ। आपको है ना हमेशा, मैंने क्या कहा, ऊपर वाले को इस तरीके से तोड़ना है कि इसके मल्टीपल से एक ज़्यादा हो या एक कम हो, अड़तालीस से एक ज़्यादा हो, अड़तालीस से एक कम हो, इस तरीके से हमें तोड़ना है यहाँ पे। समझ रहे हैं इस बात को? तो जैसे सात का पावर एक कितना होता है? सात होता है। सात का पावर दो कितना होता है? तो सात का पावर दो हमारा उनचास होता है। और अगर हम सही मायने में देखें ना तो ये जो हमारा उनचास है ये अड़तालीस से कितना ज़्यादा है? एक ज़्यादा है, मिल गया। अगर मानो सात का पावर दो नहीं मिलता, सात के पावर तीन के पास पहुंचते, सात के पावर चार के पास पहुंचते, बोलते भैया कोई तो ऐसा हमें पावर दे दो जिससे डिवाइड करने पे यहाँ कितना आ जाए, प्लस वन आ जाए, ठीक है। तो बस हमारा पावर हमें मिल गया। यानी हमने यहाँ पर क्या कहा, सात का पावर दो मेरे भाई, तो सात का पावर दो। अब मान लो दो ब्रैकेट के अंदर रखोगे तो बाहर कितना रखोगे बोलो? तो बाहर यहाँ पर क्या करोगे, बयालीस को जरा दो से भाग करना, बाहर कितना मौजूद मिलेगा, इक्कीस मिलेगा, डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा, अड़तालीस हो जाएगा। सात का पावर दो बच्चे कितना होता है, उनचास होता है, और उनचास का पावर कितना, इक्कीस को डिवाइड करना है किसके साथ, अड़तालीस के साथ। अब आप मुझे एक बात बताओ, अड़तालीस जब इसे डिवाइड करेगा तो रिमाइंडर कितना छोड़ेगा, अड़तालीस से आप इसे डिवाइड करना, रिमाइंडर कितना आएगा, वन, और वन का पावर दुनिया में कितना भी रख लो आना तो एक ही है, और आना तो एक ही है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा बताइए, तो ऑप्शन नंबर जो सी होगा वो हमारा क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, क्लियर है ये बात, बहुत शानदार। आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल हम देखते हैं। अगला सवाल हमारा क्या कहा है, कुछ थोड़े इस प्रकार के सवाल। देखो लाइक और सब्सक्राइब तो आप लोग करते रहोगे, उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। बाकी ये है कि सही आंसर देते रहना, ठीक है। मेरे से भी पहले अगर बना रहे हो तो बहुत अच्छी बात है, आंसर करते रहना कमेंट बॉक्स में, और वोकैबुलरी के माध्यम से अपने ऑप्शन को व्यक्त करना, ना कि ए बी और सी के माध्यम से।
ठीक है, अब देखो कुछ इस प्रकार के भी सवाल आते हैं, जैसे सीजल का अभी प्री में आपका पूछा गया सवाल है, कहा गया कि यदि दो संख्याएँ पाँच का पावर सोलह, पाँच का पावर पच्चीस, दोनों को अगर हम छः से विभाजित करते हैं तो पहले स्थिति में शेषफल आर वन आता है, दूसरी स्थिति में शेषफल आर टू आता है, तो R one plus R two divided by R two का मान हमारा कितना होगा। यानी कहने का मतलब क्या है, कहने का मतलब मेरे भाई ये है कि पाँच के पावर सोलह को एक तरफ तुम डिवाइड कर रहे हो छः के साथ, तो रिमाइंडर कितना आ रहा है, आर वन आ रहा है। दूसरी तरफ ये कहा गया कि पाँच के पावर किसको, तो पाँच के पावर यहाँ पर पच्चीस को मेरे भाई डिवाइड करोगे किसके साथ, छः के साथ, तो रिमाइंडर कितना आ रहा है, तो are to आ रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर रिमाइंडर हमारा आर वन है और यहाँ पर रिमाइंडर हमारा are to है। पहले तो हमें उनकी वैल्यू को पता करना है और उसके बाद जो हमसे पूछा गया है हम उसके बारे में बताएंगे। अब यहाँ पर समझिए, ठीक है, यहाँ पर समझिए इस बात को। तो क्वेश्चन में क्या कहा गया, तो क्वेश्चन में यहाँ पर ये कहा गया कि जैसे मान लीजिए छः जब इसे डिवाइड करेगा तो ये छः से कम है कि ज़्यादा है, तो बोलोगे सर छः से ये कम है, कितने की कमी है, तो एक की कमी है, और पावर कितना हो जाएगा, तो सोलह हो जाएगा। ठीक है, माइनस वन का पावर अगर इवन है तो कितना मिलना है, वन मिलना है, लेकिन अगर माइनस वन का पावर ऑड है तो माइनस वन ही आएगा। यहाँ पर अगर आप देख रहे हैं तो यहाँ पर छः जो है इसे डिवाइड करेगा तो कितना बच जाएगा, माइनस वन। माइनस वन का पावर कितना है, तो पच्चीस है। अब माइनस वन का पावर पच्चीस है तो इसका मतलब कितना आएगा, माइनस वन आएगा। लेकिन मैंने हमेशा शुरू से भी आपको एक बात बोला है कि भाई मेरे, कभी भी रिमाइंडर जो होता है वो माइनस में नहीं होता, रिमाइंडर जो रहता है वो हमेशा पॉजिटिव ही रहता है। तो पॉजिटिव रहता है तो यहाँ रिमाइंडर हम कैसे व्यक्त करेंगे, तो हम यहाँ बोलेंगे यार माइनस वन में क्या करो, तो माइनस वन में जिससे भाग किया था उसे जोड़ दो, यानी कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। तो आर वन का मान एक हो गया, are to का मान कितना हो गया, पाँच हो गया। क्वेश्चन में हमसे यहाँ पर क्या कहा है, तो क्वेश्चन में हमसे कहा है आर वन यानी वन, are to यानी पाँच, और डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा, डिवाइडेड बाई हमारा are to हो जाएगा, यानी करेक्ट आंसर कितना हो गया, तो मेरे भाई छः बटे पाँच हो गया। Option number D for Devsena. ठीक है, क्या हो जाएगा, डी फॉर डेंटी। बहुत अच्छे मेरे भाई, बहुत शानदार। ठीक है, दो भाइयों ने सुपर चैट किया और एक बार थोड़ा इनके सुपर चैट को भी पढ़ लेते हैं कि इन्होंने क्या लिखा है। सबसे पहले तो यार यहाँ पर है, ठीक है, आयुष जी कह रहे हैं कि सर वीओडी में पांच चैप्टर्स अपडेटेड कंटेंट है। आयुष जी शायद आपको पता नहीं है कि पूरी की पूरी वीओडी अपडेट हो रही है और डेली जो है दो दो तीन तीन चैप्टर्स को अपलोड किया जा रहा है। ठीक है, तो इसीलिए थोड़ा एक बार तरीके से देखें, जैसे पूरा का पूरा वीओडी का अरिथमेटिक अगले दो दिनों में अपडेट हो जाएगा। ठीक है, और इसमें काफ़ी बच्चों को प्रॉब्लम भी आ रही है, स्पेशली उन बच्चों को प्रॉब्लम आ रही है जिन्होंने पुराना नोट्स बना रखा है, पुरानी शीट्स बना रखी है, तो उनसे भी मेरी सलाह है और इस बात की सलाह है कि देखो यार इस चीज़ पे मत, मतलब अपडेट करने के बाद प्रॉब्लम क्या आ जा रहा है, आप लोग कॉलिंग टीम को ये फ़ोन करके कह रहे हैं कि नहीं हमें पुराना वाला दे दो, हमें पुराना वाला दे दो, तो भाई वो पॉसिबल नहीं है।
ठीक है, आप समझिए समय वक्त बदल रहा है, सभी चीज़ें बदल रही हैं, तो मेरा ही चाहे पुरानी वीडियोज़ हैं उसका कोई फ़ायदा कोई औचित्य नहीं है आपके लिए। बढ़िया है, नया कंटेंट पढ़िए। तो अगर मैं कोई टॉपिक के लिए अपडेट कर रहा हूँ तो यूँ समझिए आपके भले के लिए मैं वो काम कर रहा हूँ। तो इसके लिए रिवर्स कॉलिंग करके कि नहीं हमें पुरानी वीडियोस दे दीजिए, पुरानी शीट दे दीजिए, वो कृपया ना कहें, वो आपके लिए अच्छा नहीं है। और दूसरा मेरे भाई एक अंकित राज जी हैं, उन्होंने कहा कि सर प्रणाम सर, मुझे कंप्लीट मैथ बुक चाहिए बट ऑर्डर नहीं हो रहा है, प्लीज़ हेल्प सर, आप भेज दीजिए, मैं आपको व्हाट्सएप पे मैसेज किए हैं। पहली बात अंकित राज जी है ना, अगर आपको किताब चाहिए होती तो आप खुद खरीद लेते, क्योंकि जो इंसान एक सौ दस रुपये का सुपर चैट कर सकता है वो किताब तो खरीद ही सकता है। ठीक है, तो यहाँ पर जो है ना फर्जी बात नहीं करें, यहाँ पर कोई फेक आईडी है ये, और मुझे इतना समझ में आता है कि जो एक सौ दस की सुपर चैट करेगा वो किताब तो खरीद ही सकता है भाई। आप टेस्ट अगर मुझे करना चाह रहे हैं कि मैं किताब भेज सकता हूँ नहीं भेज सकता हूँ, तो शायद मैं नहीं भेज सकता भाई, वो मुझे पता है मेरा। ठीक है, तो इसलिए कृपया यहाँ पर ये गलत काम ना करें। ठीक है, चलो भाई आयुष जी बहुत बहुत धन्यवाद। ठीक है, बढ़िया से पढ़ाई करिए आप लोग। <clears throat> आइए, बच्चों की है ना आदत टेस्ट करने की रहती है, ऑफलाइन में भी ऐसे ही करते हैं एक आधा बच्चे, कोई बात नहीं। <laughs> कैसे भूल जाते हो एक्साइज इंस्पेक्टर हैं, कुछ तो दिमाग होगा थोड़ा सा बताओ, हैं। चलो आज सवाल देखते हैं। सत्रह के पावर 200 को 18 से भाग किया गया है तो रिमाइंडर हमारा कितना आएगा। अब अगर हम बात करते हैं सत्रह के पावर 200, तो मेरे भाई ये भी टुच्चा सवाल है, आसान सवाल है, कर लेना, इसकी ज़रूरत नहीं है। यहाँ से हम लोग सवाल लगाते हैं सीजीएल मेंस का बढ़िया लेवल का क्वेश्चन। ठीक है, क्या कहा गया वो देखिए, क्वेश्चन में हमसे कहा गया यदि x तीन के पावर इतने को पाँच से विभाजित करने पर आने वाला शेषफल है तथा y चार के पावर छियानवे को छः से विभाजित करने पर आने वाला शेषफल है, तो हमसे क्वेश्चन में किसका मान पूछा गया है, टू एक्स माइनस वाई का मान पूछा गया है। ये हमारा 2018 के मेंस में ये सवाल हमारा आया हुआ था। ठीक है, और ये क्वेश्चन हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सही से देखिए तो तीन का पावर कितना हो गया, तो तीन का पावर इकसठ अट्ठाईस चार, इकसठ हो गया, अट्ठाईस हो गया और चार हो गया। तो तीन के पावर इतने को हम किससे डिवाइड कर रहे हैं, पाँच से डिवाइड कर रहे हैं, तो रिमाइंडर हमारा कितना आ रहा है, एक्स आ रहा है। और अगर हम बात करते हैं मेरे भाई तो चार के पावर कितने को, तो चार के पावर छियानवे को जब हम डिवाइड करेंगे किसके साथ, छः के साथ, तो रिमाइंडर हमारा कितना आएगा, तो रिमाइंडर हमारा वाई आएगा। क्वेश्चन में हमसे कहा गया टू एक्स माइनस वाई का मान बताओ। ठीक है, इसको पाँच से भाग किया तो एक्स आया, इसको यहाँ पर भाग किया मेरे भाई तो कितना आ गया, वाई आ गया। एक एक डिवीजन यहाँ करेंगे। मेंस में इस क्वेश्चन में क्या हुआ, दो क्वेश्चन को मिलाकर एक क्वेश्चन पूछ दिया गया, तो कोई दिक्कत नहीं है। मैंने आपसे क्या कहा, मैंने आपसे कहा यार तीन है ना, देखो तीन हमेशा एक ऐसा पावर ढूंढो जो उसके मल्टीपल से एक ज़्यादा हो या कम हो। तीन का पावर जो एक होता है वो तीन होता है, और तीन का पावर जो दो हो जाता है वो हमारा कितना होता है, तो नौ होता है मेरे भाई। ठीक है, और नौ जो हो गया ना वो हमारा पाँच के टेबल से क्या हो गया, एक कम हो गया। तो हमेशा ऊपर वाली संख्या का ऐसा पावर ढूंढा करो जो इसके टेबल से कम होगी या इसके टेबल से ज़्यादा होगी। बड़ा क्लियर सा हिसाब किताब है मेरे भाई।
तो हमने यहाँ पर क्या कहा, तो हमने यहाँ पर ये कहा कि ठीक है भाई यहाँ देखते हैं, तो तीन का पावर हमें क्या हो गया, तो यहाँ पर देखो तीन का पावर दो, तो हम अगर दो कॉमन ले लेंगे अंदर तो बाहर कितना बचेगा, तो बाहर आपका बचेगा सर देखो तीन सौ छः और बयालीस, ठीक है। और इसको हम किससे डिवाइड कर रहे हैं, पाँच से। अब ये नौ है और नौ को जब पाँच से भाग करोगे ना तो रिमाइंडर कितना आएगा, तो बोलोगे सर माइनस वन, और माइनस वन का पावर मेरे भाई कितना है, तो बोलोगे सर माइनस वन का पावर जो है ना वो हमारा इवन है, और माइनस वन का पावर अगर इवन है ना तो यानी कितना मिलना है, वन मिलना है। लेकिन अगर माइनस वन का पावर ऑड होता तो हमें माइनस वन मिलता। तो यहाँ पर ये वाला पार्ट हमें निकल के आ गया, तो x की वैल्यू भाई कितनी निकल के आ गई, वन। हालांकि फिर से कहता हूँ x की कोई वैल्यू नहीं होती है, ठीक है। अब दूसरे वाले स्थिति में आते हैं, दूसरे वाले केस को जानने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर क्या कहा है, चार के पावर छियानवे को हमें छः से भाग करना है। क्या हम यहाँ भाग कर पाएंगे? चार का कोई एक ऐसा टेबल ढूंढने की कोशिश करो जो छः के टेबल से ज़्यादा हो या कम हो। तो पहली बात चार का पावर एक चार, चार का स्क्वायर हो जाता है सोलह, चार का क्यूब हमारा हो जाता है यहाँ कितना चौंसठ। चार का अगर और पावर जाओगे ना तो वो और थोड़ा सा आपके लिए जो है वो सिचुएशन लंबा करता चला जाएगा। हालांकि इसमें एक आप ट्रिक लगा सकते हो, और इसमें ट्रिक क्या लगा सकते हो कि चार के किसी भी पावर को छः से भाग करोगे तो आएगा चार ही, ये फिक्स है, आप करके देख लो। जैसे मानो चार का पावर अगर एक है, आप उसको छः से भाग करो तो रिमाइंडर कितना आ जाएगा, चार। चार का पावर अगर मान लीजिए दो, चार का पावर दो कितना हो गया, सोलह हो गया। और अगर आप सोलह को जो है चार से भाग करोगे तो चार का <clears throat> तीन गुना बारह बचेगा कितना, चार। चार का क्यूब हमारा चौंसठ होता है मेरे भाई, ठीक है। और यहाँ पर चार का क्यूब चौंसठ होता है, चौंसठ को भी छः से भाग करोगे तो भी आएगा चार। तो चार के किसी भी पावर को छः से भाग करोगे तो आएगा कितना, चार ही आएगा। चार के किसी भी पावर को अगर आप छः से भाग करोगे तो यहाँ कितना आएगा, तो यहाँ चार ही आएगा। तो यहाँ y की वैल्यू कितनी आ जाएगी, फोर आ जाएगी। और क्वेश्चन में हमसे क्या कहा है, तो क्वेश्चन में हमसे कहा है कि मेरे भाई टू एक्स माइनस वाई का मान बताइए। तो आप लोग बताइए x की वैल्यू वन है तो एक का दो गुना कितना हो जाएगा, दो, और यहाँ कितना हो जाएगा, चार। टू माइनस फोर आंसर कितना आ जाएगा, तो आंसर माइनस टू आ जाएगा। कई लोग यहाँ बोलेंगे सर माइनस वाला आंसर कैसे हो सकता है? अरे रिमाइंडर थोड़ी बता रहे थे आप, आप इन दो इक्वेशंस का एक बना हुआ स्टेटमेंट का आंसर दे रहे थे, एक इक्वेशन का आंसर दे रहे थे, तो माइनस टू तो हो ही सकता है, ठीक है। रिमाइंडर बताना होता तो हम यहाँ नहीं बता पाते हैं। समझ गए इस बात को, क्लियर है? आ जाइए अगला सवाल देखते हैं। सीजीएल का प्री का पूछा गया बड़ा प्यारा सा सवाल है। क्वेश्चन में क्या कहा है वो देखिए, वह बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात करिए जिससे 108, 124 और 156 को विभाजित करने पर समान शेषफल प्राप्त होता है। सबसे बड़ी संख्या क्या होगी? अब देखो क्या होता है, number system है, number system यूं समझ लो पिता है, ठीक है, और इस पिता के दो पुत्र हैं, एक हमारा एचसीएफ हो गया, दूसरा हमारा एलसीएम हो गया। और बड़े ध्यान से कई लोग हैं ना, मतलब एचसीएफ एलसीएम का कंसेप्ट क्लियर नहीं कर पाते हैं, समझ नहीं पाते हैं, जान नहीं पाते हैं, वहां उनको परेशानी आ जाती है। इन दोनों में बड़ा एक सूक्ष्म, कहते हैं ना, बड़ा माइनर सा डिफरेंस है। और वो डिफरेंस पता है क्या है?
जब भी किसी संख्या को पता करने की कही गई हो जो किसी और लोगों से डिवाइड हो रहा है, ऐसे समझ लो कोई बहुत बड़ा व्यक्ति है और उसको कई सारे छोटे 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 लोग जो है मिलकर उसको काटने की बात करते हैं, डिवाइड करने की बात करते हैं, तो वो बड़ा व्यक्ति हमेशा क्या होगा, वो बड़ा व्यक्ति हमेशा एलसीएम होगा, लघुत्तम समावर्तक होगा। ठीक है, अब उसके बाद क्या होता है, कोई संख्या है, ठीक है, और या कोई संख्या छोड़ लो, ऐसे कई सारे छोटे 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 संख्या है और उसको कोई डिवाइड करने की सोच रहा है, उसको कोई डिवाइड करने की सोच रहा है और सोच रहा है और डिवाइड करता भी है और हर केस में डिवाइड करने के बाद समान रिमाइंडर रहता है, तो जो संख्या डिवाइड कर रही है वो क्या हो जाती है, वो एचसीएफ हो जाती है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर हो जाता है। यानी जो बाकी लोगों से डिवाइड हो जाए उसे बोलेंगे एलसीएम, और जो संख्या सबको डिवाइड करे तो वहां हमें क्या पता करना होगा, वहां हमें पता करना होगा एचसीएफ। ये दोनों कंसेप्ट को क्लियर करना बहुत जरूरी है। अब जैसे इसी सवाल में देखिए, बड़ी से बड़ी संख्या, अच्छा कुछ कोडवर्ड भी होते हैं, ठीक है, जैसे यहाँ देखो बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात करिए जिससे, ठीक है, 108 भी डिवाइड हो जाए, यहाँ पर 200, 124 और 156 को विभाजित करने पर समान शेषफल प्राप्त हो। Find the greatest number which divide, वो संख्या जो इसको भी डिवाइड कर दे, जो इसको भी डिवाइड कर दे और जो इसको भी डिवाइड कर दे। तो मेरी भाई जो सबको डिवाइड करेगा, जो व्यक्ति सबको डिवाइड करेगा वो एचसीएफ होगा। वो क्या होगा, एचसीएफ होगा, ध्यान रखना। जो सबको डिवाइड करेगा वो मेरे भाई एचसीएफ होगा। तो इसे हम कैसे टैकल करेंगे, यानी हमें 108 का, उसके बाद यहाँ पर 124 का और 156 का, सबका क्या पता करना है, तो हमें यहाँ पर एचसीएफ पता करना है। अब एचसीएफ का भी एक ट्रिक है, कई लोग क्या करते हैं एचसीएफ निकालने के लिए इनके फैक्टर बनाते हैं, फैक्टर में जो कॉमन होता है वो निकालते हैं, तब आंसर देते हैं। आज के बाद आपको ऐसा काम नहीं करना है, मैं फिर से बता रहा हूँ, आज के बाद आपको ऐसा काम नहीं करना है। आपको बड़े प्यार से, बड़े तरीके से यहाँ पर जो है डिफरेंस ले लो। जैसे यहाँ पर इन दोनों का डिफरेंस, इन दोनों का डिफरेंस हमारा कितना हो जाएगा 16, इन दोनों का डिफरेंस मेरे भाई कितना हो जाएगा, बड़े प्यार से देखो तो 28 हो जाएगा। ठीक है, एक सेकंड, 28 नहीं होगा, 32 हो जाएगा, माफ करना। ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो गया, तो यहाँ पर इन दोनों का डिफरेंस, अब जो डिफरेंस आता है ना इसका एचसीएफ ले लिया करो बस, ये डिफरेंस यानी कौन सी ऐसी संख्या है मेरे भाई जो 16 को भी काट देगी, 32 को भी काट देगी, तो इन दोनों का डिफरेंस। कई बार तो मैं ऐसे भी बच्चों को बताता हूँ कि अगर तुम्हें ये भी ना पता चल पाए तो पहले इन दोनों का डिफरेंस लिया, ठीक है, अब उसके बाद इन डिफरेंस का भी डिफरेंस ले लो, 16 और 32 का भी डिफरेंस ले लो, कितना आ गया 16, तो आंसर या तो 16 होगा, नहीं तो 16 का कोई फैक्टर होगा। ऑप्शन क्या है, तो ऑप्शन नंबर डी है, D for Devsena is the correct answer, D for Dilwale Dulhania Le Jayenge. तो जब भी किसी संख्या को पता करने को कहे और एक ऐसी संख्या जो कई सारे लोगों को डिवाइड करे ना, तो वो संख्या मेरे भाई क्या करेंगे, एचसीएफ निकालेंगे। एचसीएफ निकाला, तरीका डिफरेंस लिया, डिफरेंस लिया, फिर उस डिफरेंस का डिफरेंस ले लो, ठीक है, वो हमारा होगा। जैसे यहाँ पर सेम तरीके से एक और सवाल, ये भी आपके सीजीएल के प्री में पूछा गया सवाल है। क्या कहा क्वेश्चन में कि what is the greatest number, वो सबसे बड़ी संख्या क्या है जिसको एक सौ छप्पन, एक सौ इक्यासी और तीन सौ इकतीस डिवाइड करते हैं, और इस बार रिमाइंडर बोल दिया सिक्स इन ईच केस, इसमें रिमाइंडर मेंशन कर दिया। और पीछे क्या कहा था, पीछे पर कहीं पर भी रिमाइंडर का कोई भी जिक्र मेंशन जरूरी नहीं था, यहाँ बताया ही नहीं। इसने ये बताया कि भाई सेम रिमाइंडर है, लेकिन ये नहीं बोला वो रिमाइंडर कितना है। वो रिमाइंडर एक भी हो सकता था, दो भी हो सकता था, तीन। आप एक काम करो, सोलह से इसको भाग करके देख लो कितना रिमाइंडर आ रहा है, या सोलह से इसको भाग करके देख लो, सब में सेम रिमाइंडर आएगा। तो पीछे वाले क्वेश्चन में ना कहीं पर जिक्र नहीं था कि हमारा जो शेषफल है वो कितना है, लेकिन इस वाले क्वेश्चन में बहुत प्यार तरीके से जिक्र है कि तुम जिस भी संख्या से इन तीनों को भाग कर रहे हो वो संख्या सब में छह रिमाइंडर छोड़ रही है। तो इसके भी दो तरीके हैं, या तो शुरू में ही एचसीएफ ले लो, या फिर यहाँ पर जो है सबसे माइनस कर करके तब उनका एचसीएफ ले लो। जैसे मानो आप बोलोगे सर देखो वो संख्या इसको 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 डिवाइड कर रही है और रिमाइंडर छः दे रही है, तो एक काम करते हैं इसमें से इसका रिमाइंडर घटा देते हैं। तो एक सौ छप्पन में से आपने छः घटा दिया, डेढ़ सौ आ गया। उसी तरीके से एक सौ इक्यासी में से आपने छः घटा दिया तो बोलोगे एक सौ पचहत्तर आ गया। और उसी तरीके से तीन सौ इकतीस में से घटा दिया तो कितना आ गया, तीन सौ पच्चीस। अब आपकी जो भी संख्या होगी ना मेरे भाई, वो एक ऐसी संख्या होगी जो सबको भाग करे, और ऐसी संख्या जो सबको भाग करती है उसे हम क्या कहते हैं, एचसीएफ कहते हैं। और एचसीएफ निकालने का तरीका क्या होता है, डिफरेंस। एचसीएफ निकालने का तरीका क्या होता है, डिफरेंस। इन दोनों का जरा डिफरेंस देखो तो कितना है, पच्चीस है। और इन दोनों का मेरे भाई डिफरेंस देखोगे तो कितना हो जाएगा, तो आपका ये पच्चीस हो गया, दो सौ, डेढ़ सौ हो जाएगा। कितना हो जाएगा मेरे भाई, तो डेढ़ सौ हो जाएगा। समझ में आ गया मेरे भाई बात। अब या तो ऐसी संख्या ढूंढ लो, देखो तो ये एक ऐसी संख्या जो पच्चीस और डेढ़ सौ को दोनों को काट दे तो मेरे भाई क्या होगा, पच्चीस, यानी कौन सा ऑप्शन होगा, ऑप्शन नंबर सी आंसर होगा। तो जब रिमाइंडर नहीं दिया था तो कायदे से जो दिया गया था उसी का एचसीएफ निकाल लिया, और जब रिमाइंडर दिया है तो दोनों ऑप्शन है, जो दिया गया उसका पता कर लो या फिर उसमें से रिमाइंडर घटा के जो आएगा उसका एचसीएफ पता कर लो। ठीक है, दोनों ऑप्शन है हमारे पास। आ जाइए, अब जैसे यहाँ पर और भी हम आपको एचसीएफ के कुछ क्वेश्चंस करा रहे हैं, रुक जाइए। अब जैसे एक क्वेश्चन यहाँ पर ये देखिए, ये भी एचसीएफ के ऊपर ही आधारित क्वेश्चन है। ये हमारा सीजल 18 अप्रैल 2022 है। कहा गया सबसे बड़ी संख्या कौन सी है जिससे 126, 224 और 608 को विभाजित करने पे शेषफल दो आ जाए, सात आ जाए और उन्नीस आ जाए। अब यहाँ पर एक ऐसी संख्या है जो हमारा 126 को भी भाग कर रही है, 224 को भी भाग कर रही है और हमारा 608 को भी भाग कर रही है, लेकिन अब हर बार समान रिमाइंडर नहीं दे रही, एक ही रिमाइंडर नहीं दे रहा है, हर बार अलग अलग रिमाइंडर दे रहा है। जैसे मान लो यहाँ पर अगर हम बात करें 126 को भाग करते हो तो दो देता है, 224 को भाग करते हो सात देता है। तो इसी तरीके से यहाँ पर कैसे हम उस संख्या को पता करें, तो सिंपल सा एक कंसेप्ट अपने जहन में डाल लीजिए, जो संख्या कई सारी संख्याओं को भाग करे तो यानी उस केस में हमें क्या पता करना है, उस केस में एचसीएफ पता करना है। क्या पता करना है, एचसीएफ पता करना है। समझ में आ गया बात यहाँ पे। तो सबसे पहले हम पता कैसे करेंगे, तो मेरे भाई जैसे मानो 126 को भाग करना है और रिमाइंडर हमारा दो आ रहा है, इसमें से इसके रिमाइंडर को माइनस कर दो, 126 में से दो माइनस कर दो, कितना हो जाएगा, 124 हो जाएगा।
224 को भाग करना है, 224 में से उसके रिमाइंडर को माइनस कर दो तो कितना हो जाएगा, तो बोलोगे सर 217 हो जाएगा। उसके बाद यहाँ तीसरा कितना हो गया, 608, 608 में से आप 19 को माइनस कर दो, 608 में से आप कितना माइनस कर दो, 19 को माइनस कर दो मेरे भाई, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, तो बोलोगे सर 589 हो जाएगा। कितना हो जाएगा सर, 589 हो जाएगा मेरे भाई। कोई दिक्कत की बात यहाँ पे, कोई परेशानी की बात है। अब हमें जो संख्या पता करनी है ना, वो इन तीनों का एचसीएफ पता करना है। क्या पता करना है, एचसीएफ। लेकिन एचसीएफ ऐसे नहीं निकलता है और एचसीएफ को निकालने का ये भी तरीका सही नहीं है। तो एचसीएफ निकालने का सही तरीका क्या है, डिफरेंस। तो यहाँ डिफरेंस देख लो आप मेरे भाई, घटा लो तो डिफरेंस आपको कितना आ जाएगा, तो बोलोगे सर 93। इन दोनों का डिफरेंस हमारा कितना है, 93। आप चाहो तो यहाँ पर डिफरेंस ले भी सकते हो, चाहो तो नहीं भी ले सकते हो, सिर्फ इस 93 के आधार पर आंसर दे सकते हो। जो भी आंसर होगा ना, या तो वो 93 होगा यहाँ पे या 93 का फैक्टर होगा, यानी 93 को जो काट देता हो, तो 93 का यहाँ पर फैक्टर कौन है, 31 है, तो डायरेक्ट 31 आंसर दे दो, ये करेक्ट आंसर आ जाएगा मेरे भाई। ये डिफरेंस लेने की ज़रूरत नहीं है, उस डिफरेंस का डिफरेंस लेने की ज़रूरत नहीं। कई बार ऐसा भी होता है, जैसे मान लो ये भी आ गया, फिर ये भी जो आएगा वो भी इकतीस का ही मल्टीपल हो, क्योंकि भाई देखो ये दो ही पार्ट में तो टूटा है, इकतीस में और तीन में, तो या तो आंसर तीन होगा नहीं तो इकतीस होगा, तीन दिया नहीं था ऑप्शन में तो इकतीस पे हमने टिक कर दिया, ठीक है। तो कभी भी कोई भी संख्या जो अलग अलग संख्याओं को मेरे भाई भाग करती है, ठीक है, और समान रिमाइंडर दे या असमान रिमाइंडर दे, जो भी रिमाइंडर दे वो संख्या पता करनी हो ना, तो उन संख्याओं में से उनके रिमाइंडर को माइनस कर देना, जो बच जाएगा उनका एचसीएफ ले लेना। इतनी बार रिपीट कर दिया, अब तो याद कर ही लिए होगे, पक्का कंफर्म हो ही गया होगा, ठीक है। चलो आ जाओ, अब हम बारी करते हैं, यहाँ पर बात करते हैं एलसीएम के बारे में, और एलसीएम जानते हैं कि एलसीएम क्या होता है। अब एलसीएम एक बड़ा व्यक्ति है, ठीक है। एलसीएम क्या है मेरे भाई, एक बड़ा व्यक्ति है, कई सारे लोग जाकर मिलकर उसको तोड़ने की कोशिश करते हैं, काटने की कोशिश करते हैं, ठीक है। यहाँ पर तो स्टेटमेंट ऐसे बनता है सवालों में कि जब फलानी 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 संख्या जो है किसी एक संख्या को भाग कर रही है तो एक फिक्स रिमाइंडर दे रही है, वो बड़ी से बड़ी संख्या क्या है वो समझिए। जैसे इस क्वेश्चन में देखिए आप, यहाँ पे कहा गया, ठीक है, ये वाला क्वेश्चन नहीं, पहले ये क्वेश्चन नहीं कराएंगे, पहले जो है ना एलसीएम का एक छोटा सा हम आपको कंसेप्ट देंगे। जैसे मान लीजिए सबसे पहले ये वाला क्वेश्चन हम लोग करते हैं। क्वेश्चन में क्या कहा गया, छह अंकों की वह सबसे बड़ी संख्या कौन सी है जिसे 16 से 24 से 72 से 84 से, देखो कितने छोटे छोटे लोग आए हैं, 16 भी आया है, 24 भी आया है बारात में, 22 भी आया है, 72 भी आया है, 84 भी आया, और सबसे भाग करने पे जो शेषफल हमारा आ रहा है वो 15 आ रहा है। तो जब कई सारी संख्याओं को हम भाग करने की बात करते हैं ना, तो वहां पर उस केस में क्या हो जाता है, हमें एलसीएम पता करना होता है, ठीक है। तो हमें यहाँ किसका पता करना है, तो हमें यहाँ पर जो है वो एलसीएम पता करना है, और किसका, तो मेरे भाई एलसीएम हो जाएगा 16 24 72 84, 16 हो गया, 24 हो गया, 72 हो गया और 84 हो गया। अगर हम बात करें यहाँ पर तो देखो 24 हो गया और तुम्हारा 72 हो गया, तो 72 तो आ ही जाएगा, ठीक है। यहाँ पर हो जाएगा 504, 1008, सीधा का सीधा एलसीएम हमारा कितना हो जाएगा, तो 1008 हो जाएगा। आप थोड़ा कैलकुलेट करना, मैंने यहाँ पर कैलकुलेट कर लिया, मेरा एलसीएम 1008 आ गया है।
ठीक है, तो मैंने यहाँ पर क्या कहा कि यहाँ पर जिन भी संख्याओं से बात, जैसे मानो जो संख्या दो से कटेगी और जो संख्या तीन से कटेगी, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब वो संख्या छः से कटेगी। उसी तरीके से जो संख्या हमारा दो से भी कटेगी, तीन से भी कटेगी, चार से भी कटेगी, तो मेरे भाई इसका मतलब यहाँ पर क्या होता है कि वो संख्या को पक्का मेरे भाई बारह से कटना ही कटना है। तो कैसे हम लेते हैं, तो हम इन तीनों का एलसीएम लेते हैं, यानी एक ऐसी कॉमन संख्या, एक बारह एक ऐसी कॉमन संख्या है जो दो से भी कट जाए, तीन से भी कट जाए, चार से भी। तो जब भी कोई ऐसी संख्या जिसको कई सारे लोग भाग करने की बात करते हैं तो वो एलसीएम होता है। इसीलिए यहाँ पर एक ऐसी संख्या मुझे पता करनी है, सोलह चौबीस बहत्तर चौरासी सबसे कटे, यानी इनका एलसीएम, इनका एलसीएम कितना हो गया एक हज़ार आठ। लेकिन एक एक हज़ार आठ सॉल्यूशन नहीं है, एक हज़ार आठ अभी वो एक सबसे छोटी संख्या है। उस एक हज़ार आठ को मल्टीप्लाई करोगे उसका दूसरा मल्टीपल बनेगा, उसका तीसरा बनेगा, उसका चौथा बनेगा, उसका पांचवा बनेगा। बट क्वेश्चन में क्या है, तो क्वेश्चन में कहा गया ग्रेटेस्ट नंबर ऑफ सिक्स डिजिट, जिनको इनसे भाग करने पर रिमाइंडर कितना आ रहा है, तो पंद्रह आ रहा है। तो मेरे भाई सबसे पहले वो छह अंकों की सबसे बड़ी संख्या को लपेटो तुम, ये तुम्हारी छह अंकों की वो सबसे बड़ी संख्या है, और छह अंकों की सबसे बड़ी संख्या को पहले आप इससे भाग करो। वो रिमाइंडर पंद्रह का कंसेप्ट हम बाद में देख लेंगे, उसे मैं बाद में समझा दूंगा, पहले आप इससे भाग करो। तो छह अंकों की सबसे बड़ी संख्या जो सबसे पहले जो इनसे विभाजित हो जाए, जो इनसे विभाजित हो जाए, तो मेरे भाई इसको भाग करके देखो पहले। एक हज़ार आठ का नौ गुना कितना हो जाएगा, तो बोलोगे सर नाइन ज़ीरो सेवन टू, नौ हज़ार बहत्तर कितना हो जाएगा मेरे भाई, तो नौ हज़ार बहत्तर हो जाएगा। और यहाँ पर कितना हो जाएगा, तो <clears throat> बोलोगे सर नौ से दो सात और ये सत्ताईस हो जाएगा। बाकी तो हमारा यहाँ पर ये कितना हो जाएगा नौ सौ सत्ताईस, ठीक है, कोई दिक्कत की बात। फिर यहाँ से नौ हम उठा लेते हैं, अब नौ उठा लेते हैं तो यहाँ पर फिर का नौ गुना करेंगे तो फिर हमारा नौ गुना कितना आ जाएगा, तो बोलोगे सर नौ गुना हमारा नौ हज़ार बहत्तर आ जाएगा। कितना आ जाएगा, नौ हज़ार बहत्तर आ जाएगा सर, कोई टेंशन की बात नहीं है, दो हज़ार सत्ताईस। फिर इसका दोगुना कर दो मेरे भाई, तो दोगुना कर दोगे तो कितना हो जाएगा, दो हज़ार सोलह हो जाएगा। अब दो हज़ार सोलह हो जाएगा तो कितना हो जाएगा भाई, सिक्सटी थ्री रिमाइंडर हो जाएगा। तो कहने का मतलब क्या है कि ये वो छह अंकों की सबसे बड़ी संख्या है, इस संख्या को जब मैं इससे भाग करता हूँ तो रिमाइंडर मेरा कितना आता है, सिक्सटी थ्री। तो पहले मेरे भाई यहाँ पर क्या होगा, वो संख्या मैं पता करूँ, छह अंकों की वो सबसे बड़ी संख्या पता करूँ जो इन लोगों से कट जाए। तो वो संख्या पता करने के लिए क्या करना होगा, इसमें से इसे माइनस करना होगा, इसमें से माइनस, तो नौ में से तीन गया तो कितना आ गया छः, नौ से छः आ गया तो कितना हो गया तीन, और बाकी सारे ऐसे ही रहेंगे नाइन नाइन और नाइन नाइन। यानी ये वो छह अंकों की सबसे बड़ी संख्या है, ये वो छह अंकों की सबसे बड़ी संख्या है जो मेरे भाई इन चारों लोगों से क्या हो जा रही है, डिवाइड हो जा रही है। बट कहा है डिवाइड नहीं हो रही है, उसको तो रिमाइंडर कितना देना है पंद्रह, तो जितना रिमाइंडर देना है उसमें उसको जोड़ दो। पंद्रह का रिमाइंडर चाहिए तो इसमें पंद्रह जोड़ दो मेरे भाई, तो छत्तीस और पंद्रह कितना हो जाता है इक्यावन हो जाता है। तो चार बार नौ और यहाँ पर इक्यावन, ये करेक्ट आंसर आएगा, option number B for Baahubali.
ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी फॉर बाहुबली हो जाएगा। ये हमारा एक ओरिजिनल मेथड है, जेन्युइन मेथड है। मैं हमेशा बेसिक कंसेप्ट बताता ही बताता हूँ, वो मेरी खासियत है। कारण हम आपको बताते हैं मेरे भाई, है ना, ट्रिक हो गया, कंसेप्ट हो गए, ठीक है, बहुत अच्छी बात है, वो एक अच्छी चीज़ है, लेकिन कई ऐसे सवालों में वो अप्लाई नहीं हो पाते हैं। दो ऑप्शंस, तीन ऑप्शंस, चार ऑप्शंस मैच कर जाते हैं, वहाँ ट्रिक फेल हो जाता है, कंसेप्ट हमेशा जिंदाबाद रहता है, जो एक जेन्युइन कंसेप्ट है। कल के दिन मैं यहाँ संख्या बदल दूँ, मैं यहाँ सोलह के जगह पंद्रह कर दूँ, सारा धरा का धरा रह जाएगा या कुछ और। तो हमेशा इस बात को ध्यान रखना कि पहले एलसीएम लेना, डिवाइड करना, रिमाइंडर आ गया तो पहले तो वो संख्या पता कर लेना, यानी ये वो संख्या थी, और इसमें जितना रिमाइंडर आपको चाहिए उतना रिमाइंडर इसमें जोड़ दो, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ समझते हैं, जैसे मान लीजिए कि अगर एक ऑप्शन मान लो यहाँ पर इसी क्वेश्चन को अगर एग्जामिनर देता और मैं कह रहा हूँ कि यार इस क्वेश्चन में है ना देते वक्त उसने एक छोटा सा काम किया होता और आपके हक में काम किया होता, और क्या काम किया होता कि एक ऑप्शन पे है ना थोड़ा सा उसने यहाँ पर इसको लास्ट वाले को मानो कोई एक डिजिट इसकी बदल दी होती, मानो वन सिक्स दिया होता इसने, कितना दिया होता, वन सिक्स दिया होता या कुछ भी होता, मतलब इसमें यहाँ पर या पंद्रह ही है अगर मानो यहाँ पर, तो इसे जो है आठ बना दो, हम एक काम करते हैं इसे आठ बना देते हैं। उस केस में पलक झपकते आप सवाल का आंसर एक सेकंड में दे सकते थे। वो भी समझिए। आपको एक दूसरा तरीका भी सीखना है। मैं हमेशा से दो मेथड बताता हूँ, एक मेथड नंबर वन और एक method number two. Method number one हमारा क्या हो गया, ये हो गया, और मेथड नंबर टू हमारा क्या हो गया, शॉर्टकट। जीवन में कभी भी जब आप रिमाइंडर पढ़ रहे हैं या divisibility पढ़ रहे हैं, हमेशा नौ या नौ के मल्टीपल को खोजने की कोशिश करिएगा। जैसे यहाँ पे what is the greatest number of six digit divided by फलाना फलाना, तो भाई किसी से भी डिवाइड हो फर्क नहीं पड़ता, किसी से भी डिवाइड हो फर्क नहीं पड़ता। यहाँ पर देखो ये, ये नौ ढूंढना है, क्या ये नौ से कटता है, नहीं। क्या ये नौ से कटता है, नहीं। क्या ये नौ से कटता है, नहीं। तो मेरे भाई कोई भी दुनिया की संख्या, जैसे मानो नौ का कोई भी मल्टीपल देख लो, ठीक है, जैसे मैं आपको थोड़ा सा ऐसे समझा रहा हूँ, आप ऐसे समझना, थोड़ा सा एक पॉइंट है वो सीख लिया ना तो मज़ा आ जाने वाला है, मैं ऑनेस्टली बता रहा हूँ। तो क्या होता है, कोई भी संख्या जैसे मानो जो नौ से कटती है और रिमाइंडर आता है, या नौ के किसी भी मल्टीपल से कट जाती है जो रिमाइंडर आता है, यहाँ पर जैसे मान लो मैं कह रहा हूँ कि जैसे अठारह है, ठीक है, आ, या फिर सत्ताईस है, या फिर ऐसे समझ लो आ, आपका कितना हो गया, छत्तीस हो गया। ये सभी किसी संख्या को भाग करेंगे। मैं यार कैसे समझाऊं आपको, एक एक काम करते हैं, जैसे मान लीजिए दस हो गया, चलो ऐसे ठीक है, सब ये समझ में आ गया यहाँ पे, और अट्ठाईस हो गया, या मान लेते हैं यहाँ पर कितना हो गया, संतावन हो गया। अब मैं आपसे क्या कहना चाहता हूँ, इन सभी संख्याओं को आप नौ से भाग करके देखो, सभी संख्याओं को आप क्या करो, नौ से भाग करके देखो। अब एक काम करते हैं, जैसे मानो नौ इसे डिवाइड करेगा तो रिमाइंडर हमारा कितना आ जाएगा, तो बोलोगे रिमाइंडर वन आ जाएगा। नौ इसे डिवाइड करेगा तो नौ का तीन गुना सत्ताईस होता है, रिमाइंडर कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा। या नौ इसे डिवाइड करेगा तो नौ का छः गुना चौवन होता है, रिमाइंडर कितना आ जाएगा मेरे भाई, तीन आ जाएगा।
तो आपको जो सीखने वाली बात है वो पता है क्या है? आपको सीखने वाली बात यहाँ पर यह है कि यहाँ रिमाइंडर वही आएगा जो इन संख्याओं को जोड़ने पर आएगा। इनको जोड़ के देखो, सात जमा पाँच कितना होता है? बारह, और फिर बारह को जोड़ के देखो तो दो प्लस एक कितना हो जाता है? तीन हो जाता है। उसी तरीके से आठ प्लस दो हमारा कितना होता है? दस होता है, और फिर दस को आपस में जोड़ोगे तो वन आएगा। उसी तरीके से वन प्लस ज़ीरो कितना होता है? वन होता है। और यहाँ पे यानी एक बात मेरे शब्द को बड़े ध्यान से अपने कान में सुनिएगा, फिर से कह रहा हूँ, मेरे शब्द को बड़े ध्यान से अपने कान में सुनिएगा कि दुनिया की अगर कोई भी संख्या है ना, दुनिया की कोई भी संख्या है, उसको आप नाइन या फिर उसके मल्टीपल से डिवाइड करते हैं, नाइन या फिर उसके मल्टीपल से मेरे भाई डिवाइड करते हो, तो जो रिमाइंडर आएगा ना, जो रिमाइंडर आएगा वो हमेशा इस संख्या के डिजिट का सम होगा। ठीक है, ये जो आर आएगा ना, ये आर जो आएगा, इस आर की एक खासियत होगी, और आर पता है क्या खासियत होगी? आर जो होगा बराबर होगा सम ऑफ डिजिट ऑफ किसके, तो सम ऑफ डिजिट ऑफ मेरे भाई यहाँ पे समझिएगा sum of digit of n के। इस संख्या के अंकों का योग आर के बराबर होगा। अब जैसे इस क्वेश्चन में देखो कहा गया वो एक कोई भी संख्या है, इन्होंने कह दिया ब्रह्मांड में कोई एक संख्या है, उस संख्या को हम इन सभी संख्याओं से भाग करें और रिमाइंडर कितना रहा है? पंद्रह। यानी यहाँ पर क्या कहा गया, तो यहाँ पर यह कहा गया कि यार एन नाम की कोई संख्या है उसको बहत्तर से भाग कर रहे हैं तो रिमाइंडर कितना आ रहा है, तो बोलोगे सर रिमाइंडर हमारा पंद्रह आ रहा है। मैंने कहा ये रिमाइंडर वही होगा जो इसके डिजिट का सम होगा, तो रिमाइंडर कितना है? फाइव प्लस वन सिक्स है मेरे भाई। रिमाइंडर का डिजिटल सम कितना है? सिक्स है। रिमाइंडर का डिजिटल सम कितना है? सिक्स है। तो दो हज़ार परसेंट संख्या का भी डिजिटल सम कितना होगा? सिक्स ही होगा। संख्या के सभी अंकों को जोड़ोगे तो छह ही आएगा। ठीक है, जोड़ते वक्त नौ की काउंटिंग नहीं करते हैं, ये नौ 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 चाहे काउंट कर लो चाहे काउंट मत करो कोई फर्क नहीं पड़ता। बोलो क्या बोल रहे हो सर? बिल्कुल 91 को आप जोड़ के देखो तो 9 प्लस एक आपका 10 आएगा, 10 का मतलब कितना? वन। अब चाहे तो 9 को लेते या नहीं लेते फर्क नहीं पड़ता है। तो यहाँ पर देख लो, ऐसे भी जोड़ लो, नौ का चार गुना नौ पचा पैंतालीस, पैंतालीस को फिर आपस में जोड़ोगे तो नाइन आ जाएगा। इसलिए तो मैंने कहा अगर हमारा रिमाइंडर का डिजिटल सम छः है तो संख्या का भी डिजिटल सम कितना होगा? छः। ये नहीं हो सकता है, नौ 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 छः और तीन नौ नहीं हो सकता है। नाइन हो गया, नाइन हो गया, नाइन हो गया, आठ और एक नाइन हो गया, इसका डिजिटल सम पाँच है। नाइन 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 पाँच प्लस एक छः है, ये हमारा करेक्ट आंसर होगा। तो हमारे पास दोनों मेथड है, हमारे पास एक बेसिक मेथड भी है जिससे हम सीख रहे हैं और एक हम अपना कंसेप्ट भी यहाँ अप्लाई कर रहे हैं कि दुनिया में अगर किसी भी संख्या को नौ के या उसके मल्टीपल से भाग करना हो तो जो रिमाइंडर आएगा वही उस संख्या का डिजिटल सम भी होना चाहिए। चलिए आ जाइए, सेम क्वेश्चन एक और देखते हैं यहाँ पे, बढ़िया सवाल है। सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्टेरियल का ये एक बढ़िया क्वेश्चन है, इसको देखिए जरा, ये भी एक बढ़िया सवाल है। बता दीजिए कि x be the least number which when divided by 17, 19, 34 and 95 and the remainder in each case is 16। Her case में जो आपका रिमाइंडर आ रहा है वो कितना आ रहा है? 16 आ रहा है। साथ में ये भी कहा गया, अब थोड़ा एक एडिशन कर दिया गया कि x is divisible by 46, what is the sum of digit of x। यहाँ कोई ट्रिक काम नहीं करेगा।
यहाँ पर है ना, अगर आप कोई सोच ले कि हम कोई ट्रिक लगा दे, ये कर दे। अच्छा अभी इस क्वेश्चन पर आएंगे ना, ये तो अभी बॉम्ब क्वेश्चन है, ये बॉम्ब पे अभी हम फटेंगे बाद में। अभी पहले जो है एलसीएम हम आपको पढ़ा रहे थे, वो थोड़ा सा हम आपको थोड़ा सा जो है नॉलेज और दे दें। एचसीएम के और भी क्वेश्चन है क्या? एलसीएम पे हमारे और भी क्वेश्चन नहीं है, नहीं है ना, चलो कोई बात नहीं, नहीं है तो सीधा इसी क्वेश्चन पर आते हैं। आ जाओ भाई, आ जाओ अपने बॉम्ब क्वेश्चन पर आ जाओ जल्दी से। क्या बोलोगे? बोलोगे सर देखिए यहाँ पर x एक सबसे छोटी संख्या है जो 17 से भी विभाजित है, 19 से भी है, 34 से भी है, 95 से भी है, और हर केस में रिमाइंडर हमारा कितना है? तो हर केस में रिमाइंडर हमारा 16 है। हर केस में जब भी भाग करो तो 16 मिलता है, भाग करो तो 16 मिलता है। x की एक और सबसे अच्छी खास बात है कि x हमारा 46 से डिविजिबल हो जाती है। तो बताइए यहाँ पर x के अंकों का योग क्या होगा? x के जब अंकों को हम जोड़ देंगे तो मेरे भाई वो वैल्यू क्या होगी, हम आपको समझाते हैं, छोटी सी बात को समझिएगा, ठीक है। मैंने आपसे क्या कहा कि जब कई सारे लोग मिलकर किसी संख्या को भाग करने की कोशिश करें तो वो संख्या जो होगी उन लोगों का क्या होगा, एलसीएम, ठीक है। जैसे यहाँ पर 17 भी भाग कर रहा है, 19 भी भाग कर रहा है, ये भी, तो यानी जो पता करना है वो एलसीएम पता करना है, एचसीएफ नहीं पता करना। तो मुझे यहाँ पर सबसे पहले क्या पता करना होगा, तो सबसे पहले एलसीएम पता करना होगा किसका, तो मेरे भाई 17 का, 19 का, उसके बाद हो जाएगा 34 का, और उसके बाद कितना हो जाएगा 95 का। अगर आप यहाँ एलसीएम पता करोगे तो देखो 17 और 34 का एलसीएम हमारा 34 आ जाएगा और 19 और 95 का एलसीएम 95 आ जाएगा, सीधी सी बात है। अब 34 और 95 के अंदर ढूंढना है, ठीक है। कैसे करोगे मेरे भाई मल्टीप्लाई? अब यहाँ पर 5 और 19 आ गया ना, और कुछ तो बचा नहीं, ठीक है। 34 का 5 गुना कितना हो जाएगा सीधा, या फिर ऐसे कर लो 95 का 4 गुना कितना, नौ चौके छत्तीस अस्सी, तीन सौ अस्सी हमारा अड़तीस पास में, और पंचानवे का तीन गुना कितना हो जाएगा दो सौ पिचासी, दो सौ पिचासी और आपका तीस, तीन सौ पंद्रह, तीन सौ पंद्रह और आठ कितना हो गया तीन सौ तेईस, यानी कितना हो गया बत्तीस तीस हो गया मेरे भाई। तो इनका एलसीएम कितना आ जाएगा तीन हज़ार दो सौ तीस आ जाएगा, इनका एलसीएम कितना आ जाएगा तीन हज़ार दो सौ तीस आ जाएगा। तो कहा गया कि x जो है वो सबसे छोटी संख्या है जिनको इन लोगों से डिवाइड करने पर रिमाइंडर हमारा कितना आ रहा है सोलह। तो सबसे पहले जो है मैंने एलसीएम लिया और एलसीएम ले लिया कितना हो गया तीन हज़ार दो सौ तीस, यानी जो x नाम की संख्या है वो पता है क्या है, वो हमारा तीन हज़ार दो सौ तीस से क्या है एक मल्टीपल है, इसके मल्टीपल से कितना ज़्यादा है, इसके मल्टीपल से सोलह ज़्यादा है, और ये एक ऐसी संख्या बन जा रही है जो मेरे भाई किससे कट जाएगी, तो ये हमारा 46 से कट जाएगी। कई सारे लोग यहाँ पर बच्चे ये गलती कर देते हैं कि वो यहाँ पर सीधा 3230 ले लेते हैं और इसको यहाँ पर डिवाइड करके देख लेते हैं। नहीं, कई लोग ऐसे भी कर देते हैं 3230 में सीधा सीधा 16 जोड़ देंगे और उसका मल्टीपल बनाने की कोशिश करते हैं। फिर ये भी सबसे बड़ी गलती है आपकी।
यार आप इस संख्या में रिमाइंडर को जोड़ के मल्टीपल बना रहे हो, ऐसा कैसे ब्लंडर मार सकते हो इतना बड़ा? क्वेश्चन में हमेशा इस बात को ध्यान रखना, इसके मल्टीपल से 16 ज़्यादा रहेगा। रिमाइंडर होने का मतलब क्या होता है, वो संख्या पता कर लो और लास्ट में 16 जोड़ देना, वो संख्या पता कर लो 16 जोड़ देना। ऐसा नहीं होता 16 जोड़ के तब मल्टीप्लाई करो, नहीं, पहले वो संख्या पता करो कि वो संख्या जो है कौन सी ऐसी संख्या है जो 46 से चली जाएगी और उसके बाद उसमें 16 जोड़ देना। समझ में आ गया बात यहाँ पे? तो हमें यहाँ पर k की एक ऐसी वैल्यू लेनी है, यहाँ पर ये संख्या डिविजिबल होनी चाहिए हमारी 46 से। तो जैसे मानो k की वैल्यू 1 ले रहे हैं, तो k की वैल्यू 1 रहे हैं, 3230 में हम 16 जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा, बत्तीस छियालीस हो जाएगा। और बत्तीस छियालीस को क्या हम 46 से डिवाइड कर पाएंगे? ज़रा देखना, नहीं कर पाएंगे भाई, काट के देख लो, रिमाइंडर बचेगा ही नहीं। ठीक है, ये कितने पे आया है, तो k बराबर 1 पे आया है। अगर मानो k बराबर हम 2 लेते हैं तो इसका दोगुना कितना हो जाएगा, तो बोलोगे चौंसठ साठ हो जाएगा। कितना हो जाएगा, चौंसठ साठ, और चौंसठ साठ में आप 16 जोड़ दो तो कितना हो जाएगा, चौंसठ चौहत्तर हो जाएगा। सॉरी चौंसठ हमारा कितना हो जाएगा, छिहत्तर। इसको 46 से डिवाइड करके देखो, आप इसको 46 से डिवाइड करके देखो कितना बचेगा, 187। ठीक है, <clears throat> और ये आपका हो गया। फिर 46 से अगर हम जाएंगे तो भाई ये भी नहीं कटेगा, सीधा सीधा हिसाब किताब है, ये भी हमारा नहीं कटने वाला है, आप काट करके देख लो। अगर हम यहाँ बात करते हैं k की वैल्यू मेरे भाई 3 लेने की, तो अगर हम यहाँ 3 लेते हैं तो 32 का 3 गुना कितना हो गया, 9690, और उसमें अगर हम 16 जोड़ देते हैं तो 690 में 16 जोड़ दोगे तो 9708, ठीक है, कितना हो जाएगा, 06 हो जाएगा ना, ठीक है। और इसे हम किससे डिवाइड करेंगे, 46 से। अब इसे डिवाइड करके एक बार देखते हैं, 46 का दो गुना कितना हो जाएगा, बानवे पचास, छियालीस का एक गुना छियालीस, यानी ये पूरा का पूरा इसे काट दे रहा है, काट दे रहा है, यानी 100% जो हमारी संख्या है मेरे भाई वो हमारा कितना हो जाएगा, 9706 हो जाएगा। अब क्वेश्चन में ये संख्या भी आपसे नहीं पूछा गया है, इसके अंकों का योग पूछा गया है, इसके डिजिट का सम पूछा गया है। तो ज़रा जोड़ना, जोड़ते वक्त 9 को नहीं लेते हैं तो 7 प्लस छः कितना हो जाएगा, 13, या ऐसे कह सकते हो 9 7 16, 16 और 6 कितना हो जाएगा, 22। करेक्ट ऑप्शन कौन सा है, तो ऑप्शन नंबर डी है। तो मैंने आपको सेशन के शुरू में ही कहा था, इजी फिर थोड़ा मॉडरेट फिर थोड़ा हाई चलेंगे, यही मेरे पढ़ाने का तरीका है। मैं एकदम से टफ क्वेश्चन नहीं कराता, पहले आप लोगों को थोड़ा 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 हम फैमिलियर करते चलेंगे, थोड़ा थोड़ा हम लेवल वाइज बढ़ाते चलेंगे। इसलिए मेरी जितनी भी शीट है वो टाइप वाइज है और वो लेवल वाइज है। पहले हम हर एक टाइप को कवर अप करते चलते हैं और उसके बाद हम हर एक लेवल को कवर अप करते चलते हैं। ठीक है, ये पढ़ाने का तरीका है मेरा। सेशन को लाइक करते रहिएगा, समझ में आएगा तो। यानी हमें एक ऐसी संख्या को पता करना था जो इन सभी संख्याओं से जो है डिवाइड भी हो जाए, रिमाइंडर 16 भी दे दे और डिविजिबल भी हो। ट्रिपल कंसेप्ट, डिवाइड भी हो जाए, रिमाइंडर भी दे दे और उसके बाद 46 उसको डिवाइड भी कर दे। तो पहले इज्जत से इनका एलसीएम पता कर लिया, उसके बाद इनके एलसीएम का एक मल्टीपल से 16 ज़्यादा होगा। अब ये के की वैल्यू हम यहाँ पर रखते गए, 1 पर नहीं हुआ, 2 पर नहीं हुआ, 3 पर जाके हो गया। फिर जो संख्या हमने निकाली मेरे भाई, वो संख्या हमारी क्या हो जाएगी, तो वो मेरे भाई जो संख्या हो जाएगी वो हमारा इन्हीं का मल्टीपल होगा।
क्लियर है ये बात यहाँ पे? कोई दिक्कत की बात है? आ जाओ। इसी पर एक और बॉम्ब नंबर टू हम आपको दे रहे हैं। बॉम्ब नंबर टू हमारा क्या है वो देखिए। क्वेश्चन में कहा गया x be the lowest number of five digit, पाँच अंकों की वह सबसे छोटी संख्या होगी जिसको हम पंद्रह से, चौबीस से, बत्तीस से और अड़तालीस से, इन सबसे हम डिवाइड करेंगे तो हर केस में रिमाइंडर हमारा नाइन आएगा और साथ में x जो होगा वो उन्नीस से डिविजिबल भी होगा। उस केस में इनका सम ऑफ डिजिट बता दो। उस केस में क्या बता दो, सम ऑफ डिजिट बता दो। तो बहुत ही आसान है। सबसे पहला स्टेप आप लोगों ने सीखा कि सर हम इन सभी का क्या ले लेते हैं, तो एलसीएम ले लेते हैं। तो हमने यहाँ पर क्या कहा, तो हमने यहाँ पर एलसीएम लिया और मेरे भाई एलसीएम किसका लिया हमने, तो बोलोगे सर पंद्रह का हो गया, चौबीस का हो गया यहाँ पर, और किसका हो गया, तो बोलोगे सर बत्तीस हो गया और अड़तालीस हो गया यहाँ पर। अब हमें क्या करना है, इनका एलसीएम लेना है। अगर हम इन सभी संख्याओं का अगर हम एलसीएम लेने की बात करते हैं मेरे भाई, तो इनका एलसीएम हमारा कितना आ जाएगा, तो इनका एलसीएम हमारा हो जाएगा मेरे भाई, देखते चलो, जैसे मानो चौबीस और अड़तालीस हमारा किससे कट जाएगा, तो अड़तालीस हो गया। पंद्रह और बत्तीस देखो, <clears throat> पंद्रह और बत्तीस में अगर हम बात करते हैं तो बत्तीस हमारा आठ से देखो, यहाँ सबका एलसीएम लेते चलो, चौबीस अड़तालीस का हमारा अड़तालीस आ गया है। पंद्रह में का जो है यहाँ पर देखो तीन आ गया तो पाँच बच गया, यानी पाँच हमें और लेना है। बत्तीस की अगर हम बात कर लेते हैं तो बत्तीस में तुम्हारा जो है वो सोलह तो आ ही गया, दो बचा हुआ है तो दो और ले लेते हैं, यानी अड़तालीस का कितना दस गुना, यानी एलसीएम कितना आ जाएगा चार सौ अस्सी आ जाएगा। एलसीएम कितना आ जाएगा चार सौ अस्सी आ जाएगा। थोड़ा सा एलसीएम लेते वक्त फास्ट वे में रखना है अपने आप को, ठीक है, नहीं तो दिक्कत आ जाएगी। तो कहा गया सबसे पहले आप इनका एलसीएम ले लीजिए। अब क्वेश्चन में क्या कहा कि मान लीजिए कि x एक पाँच अंकों की सबसे छोटी संख्या है जिनको इनसे विभाजित करने पर प्रत्येक स्थिति में शेषफल नौ आता है और साथ में x हमारा उन्नीस से विभाज्य है। अब x पाँच अंकों की सबसे छोटी संख्या है, जो आपका एलसीएम आया वो चार सौ अस्सी आया। तो पहले इसको पाँच अंकों वाली संख्या बनाने की कोशिश करो कि अगर ये पाँच अंकों वाली संख्या होती तो क्या होता। तो अगर मैं यहाँ पर देख रहा हूँ, जैसे मानो इसको मैं चार सौ अस्सी है, इसको मैं पाँच अंकों की संख्या बनाने की कोशिश करूं, अगर मैं सीधा इसका बीस गुना लेता हूँ तो छियानवे सौ, ठीक है, यानी छियानवे सौ आ रहा है। और फिर इसमें चार सौ अस्सी मेरे भाई मैं अगर जोड़ दूं यहाँ पे तो हमारा हो जाएगा छियानवे और दस हज़ार चार सौ, ये हो जाएगा। यानी मुझे क्या करना पड़ेगा, इसको पाँच अंकों की संख्या बनाने के लिए पाँच अंकों की संख्या के करीब में जाना पड़ेगा। तो मुझे यहाँ पर करना पड़ेगा चार सौ अस्सी को मेरे भाई इक्कीस से गुना, ताकि ये पाँच अंकों की संख्या बन सके, क्योंकि इसका बीस गुना कम पड़ रहा था तो इक्कीस गुना पक्का पाँच अंकों की संख्या बना ही देगा। कैसे हो जाएगा, पहले जीरो, इक्कीस का आठ गुना कितना हो जाता है, तो यहाँ पर बोलोगे एक सौ अड़सठ, आठ रख लो पास में, ठीक है, और सोलह मन में रख लो यहाँ पे। फिर उसके बाद क्या हो जाएगा, इक्कीस का चार गुना, इक्कीस का चार गुना मेरे भाई कितना हो जाएगा, तो इक्कीस का चार गुना चौरासी, चौरासी सोलह कितना हो गया सौ, यानी one double zero eight zero. अब ये वो संख्या पाँच अंकों की पता चल गई, ठीक है, ये वो हमारी क्या हो गई, पाँच अंकों की वो संख्या पता चल गई। अब ये भी आंसर नहीं है, अभी क्वेश्चन में देखते चलो क्या बोला है क्वेश्चन में, तो कहा है यहाँ पर कि x पाँच अंकों की सबसे छोटी संख्या है जिन्हें इनसे डिवाइड करने पे शेषफल हमारा कितना आता है, नौ आता है।
और साथ में 19 से मल्टीपल है। तो अब बोलोगे सर वो जो संख्या होगी ना वो हमारी ऐसी होगी कि इसके मल्टीपल से, इसके मल्टीपल से कितना ज़्यादा सर, इसके मल्टीपल से 9 ज़्यादा, और हम यहाँ पर k की वैल्यू रखेंगे ताकि ये संख्या किससे हमारे डिविजिबल हो जाए, तो ये संख्या सर हमारी 19 से डिविजिबल हो जाए। सेम पिछले क्वेश्चन की तरह कि जो भी आपका संख्या आएगा उसके मल्टीपल से 9 ज़्यादा, उसके मल्टीपल से 9 ज़्यादा, ताकि 19 से भाग करने पर कुछ भी ना बचे। तो अब आप लोग यहाँ पर खुद ही सोचो कि k की वैल्यू हम यहाँ पर क्या ले सकते हैं, ठीक है। अगर k की वैल्यू सबसे पहले मेरे भाई मैं यहाँ पर वन ले रहा हूँ, k की वैल्यू वन ले रहा हूँ, तो ये हमारा कितना हो जाएगा one double zero eight nine, और मैं इसको उन्नीस से भाग करके एक बार देखता हूँ तो उन्नीस का पाँच गुना पंचानवे फिफ्टी एट आएगा, उन्नीस का तीन गुना संतावन, फिर एक और उन्नीस यानी उन्नीस इसे काट दे रहा है, यानी कोई टेंशन की बात नहीं है, के की वैल्यू वन लेने पर ही ये मामला फिट हो गया है। अगर के बराबर वन पर फिट नहीं होता तो के बराबर टू लेना होता, थ्री लेना होता, चार लेना होता, पाँच लेना होता। क्वेश्चन में अभी भी ये संख्या नहीं पूछा है, इसका डिजिट का सम पूछा है, तो इसका डिजिट का सम नौ आठ सत्रह और एक कितना हो जाएगा अट्ठारह। ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा क्या है, करेक्ट आंसर है, ठीक है। क्या हो जाएगा अट्ठारह करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इनके यही हमारे जेन्युइन मेथड है, इसी तरीके से हम इन सवालों को मेरे भाई कर सकते हैं। आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन। अब यहाँ से हम लोग सीख रहे हैं और ये हम लोग सीखेंगे सक्सेसिव डिवीजन। समय है ना हमारे पास, बिल्कुल बहुत समय है, ठीक है। अच्छा अब यहाँ पर थोड़ा सा एक ये वाला भी क्वेश्चन देख लो, ये वाला भी क्वेश्चन मैं करवा दे रहा हूँ। एक ऐसा क्वेश्चन भी हमारे सीपीओ में पूछा गया था और ये क्वेश्चन यार ये है ना आप कर लोगे, मतलब मैं थोड़ा सक्सेसिव डिवीजन पे मूव ऑन हो जाता हूँ ना, ये ज़्यादा सही रहेगा। ये मैं आपको पीजीडब्ल्यू दे रहा हूँ, कर लीजिएगा, कुछ नहीं है, तीन संख्या पता करके जोड़ देना, आंसर आ जाएगा यार, ठीक है। सम ऑफ डिजिट चलो करा ही देता हूँ, हटाओ, फिर बोलोगे सर छोड़ दिए, ठीक है। 550 और 700 के बीच में उन सभी संख्याओं का योग ज्ञात करो। 550 और 700 के बीच में सभी संख्याओं का योग पता करो जिन्हें 12 से 16 से और 24 से विभाजित करने पर सब स्थिति में 5 शेषफल आता है। अभी मैंने कहा कि जब हम किसी संख्या को कई सारी छोटी छोटी संख्याओं से भाग करने की कोशिश करते हैं तो यानी हमें वो संख्या का एलसीएम पता करना है। हमें क्या पता करना है, एलसीएम, लघुत्तम समावर्तक, ठीक है। यानी हमें एक ऐसी संख्या पता करनी है जो 12 से 16 से और 24 से कट जाए। तो सबसे पहले तो मेरे भाई यहाँ पर एलसीएम ले लो, 12 का, 16 का और 24 का मेरे भाई, इनका एलसीएम कितना आ जाएगा, 48 आ जाएगा, ठीक है। अब 48 नहीं ले सकते हैं, हमें यहाँ पर जो संख्या लेनी है ना वो 550 और यहाँ पर 700 के बीच में होनी चाहिए। अगर मैं 48 देखूंगा तो वही बात है, 48 का यहाँ पर जो है वो 10 गुना कितना हो जाएगा, तो बोलोगे सर 480 हो जाएगा। कितना हो जाएगा सर, 48 का 10 गुना 480।
अड़तालीस का ग्यारह गुना लेंगे तो कुछ बात हमारा बन सकता है। तो sum of all the number between इतना such that when they are divided by इतना इतना एंड इतना leaves a remainder of five in each case. जब इनसे भाग करें तो वो हमारा संख्या कितना आ जाए, तो मेरे भाई वो पाँच रिमाइंडर दे। तो सबसे पहले वो संख्या हमारा क्या होगा, तो बोलोगे सर वो जो संख्या होगा ना, वो जो नंबर होगा ना सर हमेशा, वो हमेशा क्या होगा, तो वो 48 के मल्टीपल से कितना ज़्यादा होगा सर, पाँच। बार बार ऐसी गलती ना करें, कई सारे लोगों की ज़बरदस्ती जो है अंदर से मतलब लगा रहता है कि इसी 48 में पाँच को जोड़ देते हैं। भाई वो रिमाइंडर है, वो रिमाइंडर है, हमेशा इसके मल्टीपल से पाँच ज़्यादा होगा, लेकिन इसमें नहीं जोड़ना है आपको। अब आपको ये एक ऐसी संख्या बनानी है ना जो हमारा किसके बीच में हो, तो साढ़े पाँच सौ और सात सौ के बीच में हो। जैसे के की वैल्यू अगर वन लोगे तो 53 बन जाएगा, जो कि दूर दूर तक उसके बीच में नहीं है। के की वैल्यू को दो लोगे तो 48 का दोगुना 96 प्लस फाइव यानी 101 बन जाएगा, जो कि उसके बीच में नहीं है। यानी के के कुछ बड़े बड़े मान आपको लेने पड़ेंगे जो हमारा साढ़े पाँच सौ और सात सौ के बीच में होगा। ठीक है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, किस चीज़ के लिए, अच्छा तेरह लाख, क्या बात है।
ये आप लोगों के लिए बहुत ओह, बहुत स्पीड में भाग के आया हूँ। अभी अभी आप लोगों के प्यार की वजह से अभी अभी तेरह लाख सब्सक्राइबर पूरे हुए हैं, है ना। बच्चों को बहुत बहुत बधाई। और लो बच्चों, ये केक आपके लिए, खाओ। देखो कितना प्यारा लग रहा है तेरा, है ना। जल्दी से आगे जीरो और लगवा दो एक सौ तीस, है ना, वो भी होगा बिल्कुल। आप लोगों का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। ये आप लोगों का प्यार है, इसलिए हमेशा आपने हमेशा देखा होगा कि जब भी एक लाख कंप्लीट होते हैं तो हमेशा केक आपके साथ जरूर कटता है, चाहे जब हमारे एक लाख सब्सक्राइबर पूरे होते तब भी, और आज हमारे दस लाख, ग्यारह लाख, बारह लाख, तेरह लाख। सच बताऊं हर एक लाख पर आज भी वही खुशी महसूस होती है जब पहली बार एक लाख सब्सक्राइबर हुए थे। आप लोगों का दिल से धन्यवाद। बस ये प्यार यूं ही बनाते रहें, क्योंकि इस प्यार की वजह से ना वास्तव में हमें मोटिवेशन मिलता है, हमें एनर्जी मिलती है कि और बच्चों के लिए क्या <clears throat> किया जाए और बेहतरीन से बेहतरीन क्या किया जाए। और हमेशा हम बोलते हैं कि हम भले ही देरी से आएंगे बट धड़ल्ले से आएंगे, जब भी कंटेंट लाएंगे बेहतरीन लाएंगे, ताकि <coughs> बच्चे को वो चीज़ सीखने को मिले, बच्चे को वो क्वालिटी कंटेंट मिले जो बच्चे को ज़रूरत है। रिलेवेंट कंटेंट बहुत ज़रूरत है। जैसे अभी अभी मैं एक डाइस पढ़ा रहा था सात, सात वाली क्लास में, तो <clears throat> एक बच्चा क्लोज डाइस में भाई लेवल ज़्यादा हो नहीं सकता, तो एक बच्चा कमेंट कर रहा था कि सर ये तो बड़े हल्के क्वेश्चन है, ssc इतने हल्के क्वेश्चन क्यों पूछती है, ssc के प्रीवियस ईयर थे।
अब देखो बच्चे, ये समझने की जरूरत है, चाहे वो मैथ्स हो, चाहे वो रीजनिंग हो, चाहे इंग्लिश हो, चाहे जीएस हो, आपको रिलेवेंट कंटेंट पढ़ना जरूरी है। भाई भगवान उतर के आ जाएगा ना तब भी डाइस में एक कॉमन नंबर ही देगा, ठीक है। तो कुछ चीजों में लेवल नहीं बढ़ सकता, इसलिए आपको रिलेवेंट कंटेंट पढ़ना बहुत जरूरी है। और ये आपका प्यार है जिसकी वजह से हम रिलेवेंट कंटेंट पढ़ाते हैं, वरना पढ़ाने को तो हम एक हज़ार <coughs> एक हज़ार घंटे तो मैं एनालॉजी अकेला करवा सकता हूँ, सीरीज पाँच हज़ार क्वेश्चन करते रहो, लेकिन वो करना जरूरी है जो आपके लिए जरूरी है। वही कंटेंट मैथ्स में आदित्य रंजन सर आपको कराते हैं। और इसी वजह से, इसी वजह से दो साल के अंदर अंदर आदित्य रंजन सर ने वो कंटेंट ला दिया जो बीस साल से चलता आ रहा है। क्यों? क्योंकि दो साल से वो काम किया कि कहा कि ये बीस साल का कंटेंट कुछ नहीं है, दो साल का जरूरी है। रिलेवेंट कंटेंट पढ़ना जरूरी है। <clears throat> जितना पढ़ाएंगे अच्छा पढ़ाएंगे, बेहतरीन कराएंगे। और इसी तरीके से प्रशांत सोलंकी सर या हमारी जीएस के टीम आपके लिए बड़ा बेहतरीन कंटेंट तैयार करती है ताकि आपको अच्छे से समझ में आए, एग्जाम में आपके क्वेश्चंस फंसे। ठीक है, तो केक कट करते हैं सर सबसे पहले। चलो आज आदित्य सर को लगाएंगे नहीं क्योंकि ये पढ़ाएंगे, है ना। तो जैसे मेरी क्लास खत्म होती पता चला तेरह लाख हो गए, उसी टाइम मैंने कहा कि मैं भागे भागे फटाफट, क्योंकि मैं मुखर्जी नगर में था, ठीक है, तो मैं स्टूडियो में आ रहा हूँ, है ना, जल्दी से, ताकि सेलिब्रेशन हो, है ना। और <clears throat> बड़ी खुशी की बात है कि तेरह लाख सब्सक्राइबर आज हुए और मैथ्स की क्लास में हुए और आदित्य रंजन सर की क्लास में हुए, तो भाई ये चीज़ थोड़ी और खुशी देती है मुझे <laughs> क्योंकि इस चीज़ से ना बड़े बड़े थोड़े और हिलते हैं, है ना, यूं थोड़ी कप कपी सी चढ़ी रहती है ना लोगों को, वो ज़्यादा ज़रूरी रहती है, है ना। <clears throat> चलो, है ना, तो बाकी बस आप अपना प्यार यूं ही बनाते रहें। बस जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। बाकी आदित्य सर बोले।
बस यार देखो बहुत अच्छा लगा, सच बताऊं तो जैसे जैसे होता है ना कि बूंद बूंद से घड़ा भरता है, तो वैसे ही है कि हम लोग थोड़ा धीरे चले, तरीके से चले और बच्चों के नीड के अकॉर्डिंग उनको पढ़ाते चले। और आज आप लोगों का प्यार ही है कि एक परिवार धीरे धीरे बहुत बड़ा चलता गया। मतलब आज तक कभी इसमें ना फेक व्यूज़ हमने शो किया, ना कभी फेक सब्सक्राइबर्स हमने शो किया। जितना रहा हमें उतने में खुशी है यहाँ पे। और ये हमारा एक सच्चा और एक जेन्युइन परिवार है जिसको हम पढ़ाते हैं, जिसके साथ हम जुड़े हुए हैं, जिसके साथ हमारे सिलेक्शन के हम सपने देखते हैं और सपना हम पूरा भी करते हैं, इंस्पेक्टर्स भी हम बनाते हैं। तो बहुत अच्छा लगता है आप लोग ऐसे ही परिवार जो है वो बड़ा करते रहिए और हम लोग जो है अपने एंड पर पूरी जान लगाते रहेंगे। चाहे बात करें विक्रमजीत सर की, मेरी या हमारी पूरी टीम की, हर एक पर्सन अपने आप में बहुत दम लगाकर काम करता है। शायद पीछे बैकग्राउंड की चीज़ें आपको नहीं दिखती, वो एक घंटे क्लास के पीछे कितनी बड़ी मेहनत होती है। बट यकीन मानिए सुबह से लेकर शाम तक ये जो आरजी की टीम है ना, ऑफलाइन हो गया, ऑनलाइन हो गया, कंटेंट हो गया, हर जगह पर काम कर रही है और अपने आप को निचोड़ के काम कर रही है। ठीक है, यहाँ पर ऑफलाइन में बच्चों से रोज़ मिलना, बातें करना, ये भी एक बहुत बड़ा पार्ट हो जाता है। कभी एक बंद कमरे में नहीं रहे यार कि यहाँ पर किसी का कोई डाउट ही नहीं जान पाए, लोगों के बीच क्या हो रहा है वो प्रॉब्लम ही नहीं जान पाए। घंटों घंटों, दो दो घंटे सर को मैंने देखा है स्ट्रेटजी बनाते हुए, गाइडेंस देते हुए, बच्चों से मिलते हुए, उनकी बातें सुनते हुए। तो ये भी एक बहुत बड़ा पार्ट हो जाता है जहाँ पर एक वक्त लग जाता है, बट वो वक्त हमारा जाता है, खुद का पर्सनल टाइम जाता है, आपके ऊपर जाता है, आपके सिलेक्शन के लिए जाता है। तो पार्टी हार्ड तो करेंगे ही करेंगे, हम लोगों को ही पार्टी हार्ड नहीं करना है, आप लोग पार्टी हार्ड करना जब आपका सिलेक्शन होगा, हम मेहनत हार्ड करेंगे भाई। ठीक है, तो इसी तरीके से चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए और बड़ा करते रहिए। बहुत जल्द दो मिलियन भी होगा, तीन भी होगा, पाँच भी होगा और दस मिलियन पर भी आएंगे। ठीक है, थैंक यू सर, बहुत बहुत धन्यवाद सर। और अब मेरी खुशनसीबी है कि मेरी क्लास में जो है वो तेरह लाख हुए हैं, बहुत अच्छी बात है। थैंक यू भाई, थैंक्स सर। <laughs> तो यहाँ पर हम लोग इस क्वेश्चन को देख रहे थे और क्वेश्चन में हम लोगों ने क्या देखा यहाँ पर कि साढ़े पाँच सौ और सात सौ के बीच में उन संख्याओं का योग पता करो जो बारह से सोलह से चौबीस से विभाजित होने पे पाँच देता है। तो मेरे भाई जो इन तीनों से विभाजित हो जाएगा ना, तो वो एलसीएम कितना होगा, अड़तालीस होगा। ठीक है, तो हमें जो संख्या पता करनी है वो अड़तालीस के मल्टीपल से पाँच ज़्यादा पता करनी है। अड़तालीस का दस गुना लूँगा तो चार सौ पिचासी हो जाएगा, ग्यारह गुना भी कम ही आएगा, तो अड़तालीस का मुझे क्या लेना पड़ेगा, अड़तालीस का बारह गुना। तो पहली संख्या अड़तालीस के बारह गुना से पाँच ज़्यादा, दूसरी संख्या हो जाएगी अड़तालीस के तेरह गुना से पाँच ज़्यादा, तीसरी संख्या हो जाएगी अड़तालीस के मेरे भाई कितने गुने से, चौदह गुने से पाँच ज़्यादा। अगर हम बात करते हैं अड़तालीस के पंद्रह गुना से पाँच ज़्यादा, तो अड़तालीस का ज़रा पंद्रह गुना से पाँच ज़्यादा देख लो, वो सात सौ से फालतू चला जाएगा। पंद्रह अठे एक सौ बीस, बारह, पंद्रह चौके साठ, बहत्तर, सात सौ बीस प्लस पंद्रह यानी सात सौ पैंतीस हो जाएगा। और हमें मात्र सात सौ तक लेना है, उससे फालतू नहीं लेना है। इसीलिए अपने आप को यहाँ पर जाके क्या कर देंगे, स्टॉप कर देंगे। हमें कहा गया ऐसे मेरे भाई सबको जोड़ दो तुम यहाँ पे चुपचाप। तो मैंने कहा यार ठीक है, इसका मतलब क्या हो गया, अड़तालीस का बारह, अड़तालीस का तेरह, अड़तालीस का चौदह, यानी अड़तालीस का कितना गुना, तो अड़तालीस को चौदह बार, फिर तेरह बार, फिर बारह बार, तो इन तीनों को जोड़ते हैं, चौदह और तेरह सत्ताईस, सत्ताईस और यहाँ पर कितना हो जाएगा, तो बोलोगे सर थर्टी नाइन गुना। ठीक है, कितना हो जाएगा, थर्टी नाइन गुना, और प्लस कितना हो जाएगा मेरे भाई, तो प्लस यहाँ पर पंद्रह। अब यहाँ पर इस सवाल को देखो तो हमारा जो करेक्ट आंसर होगा ना वो ये होगा, लेकिन पेपर में इतना समय कैलकुलेशन के लिए नहीं है, तो इतना समय कैलकुलेशन के लिए नहीं है तो हम क्या करेंगे, हम जेन्युइन तरीका अपनाएंगे। ठीक है, हम जेन्युइन तरीका अपनाएंगे और वो क्या होगा, पहले तो हम यूनिट डिजिट देखेंगे, फिर हम डिजिटल सम देखेंगे। तो यूनिट डिजिट अगर आप देखोगे तो आठ इंटू नौ बहत्तर का दो और प्लस हमारा कितना हो जाएगा पाँच, यानी यूनिट डिजिट हमारा सात आएगा। ये दो ऑप्शन तो पहले ही खत्म हो गए, यानी ऑप्शन नंबर बी बच गया और डी बच गया। अब उसके बाद अगर हम बात करते हैं डिजिटल सम को लेकर, तो डिजिटल सम क्या होगा, तो यहाँ पर देख लीजिए। <clears throat> तो बोलोगे सर आठ और चार बारह, बारह का मतलब कितना हो गया, तीन हो गया, और यहाँ पर कितना हो गया, तीन हो गया, तीन इंटू तीन कितना हो गया, और प्लस यहाँ पर कितना, तो छः, नौ हो गया मेरे भाई। नौ प्लस छः यानी कितना हो जाएगा डिजिटल सम, पंद्रह, पंद्रह का मतलब कितना हो जाएगा, छः। यानी डिजिटल सम का मतलब होता है आप सभी अंकों को एक साथ जोड़ते रहिए, सभी अंकों को क्या करते रहिए, जोड़ते रहिए। यहाँ पर देखेंगे तो आठ और नौ खत्म, आठ सात पंद्रह, पंद्रह का मतलब कितना हो गया, छः। Option number B correct answer है, बात खत्म मेरे भाई। ठीक है, तो एक बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन था, उसको सॉल्व करने का एक तरीका भी था। हम कैलकुलेशन नहीं करेंगे, क्यों करें हम इतनी कैलकुलेशन, क्या ज़रूरत है कैलकुलेशन करने की। तो जो संख्या होगा इसके मल्टीपल्स इतना बारह गुना तेरह गुना चौदह गुना इतना गुना ज़्यादा, यूनिट डिजिट में दो ही ऑप्शन फंस रहे थे, फिर इसका डिजिटल सम और हमारे ऑप्शन का डिजिटल सम हमने मैच कर लिया और हमारा करेक्ट आंसर आ गया मेरे भाई। ठीक है, आ जाइए एक और क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर और एचसीएफ का है, फिर उसके बाद कल की क्लास में हम लोग करेंगे सक्सेसिव डिवीजन। फिलहाल एक क्वेश्चन हम लोग एचसीएफ का करके निकलते हैं, ये एचसीएफ का है, और इसके बाद हम लोगों को सक्सेसिव डिवीजन का भी एक प्यारा सा कंसेप्ट पढ़ना है जो मैं आपको कल की क्लास में बताऊंगा और वहां से शुरू करेंगे। फिलहाल इस क्वेश्चन को देखिए, वह सबसे बड़ी घनात्मक पूर्णांक कौन सी है जिससे पाँच सौ चौवन, सात सौ चौदह और दो सौ तेरह को विभाजित करने पर शेषफल हमारा इतना, इतना और इतना आता है। सबसे बड़ी संख्या, what is the greatest positive integer that divides इतना, वो संख्या इन तीनों को डिवाइड कर रही है और जो संख्या अलग अलग लोगों को डिवाइड करे तो वो मेरा एचसीएफ हो जाता है, और जो अलग अलग लोगों से डिवाइड हो जाए वो एलसीएम हो जाता है। तो डिवाइड करने की बात है इन सबको, और रिमाइंडर कितना आ रहा है इतना, तो मैंने कहा था भाई जो भी रिमाइंडर आता है माइनस कर दो, माइनस कर दो। तो इसमें से पाँच सौ चौवन में से इसे माइनस करना मेरे भाई कितना हो जाएगा, तो बोलोगे सर फाइव वन वन, सात सौ चौदह में से इसे माइनस करके देख लो भाई, तरीके से आप माइनस करना तो कितना हो जाएगा बताना जरा यहाँ पे, तो बोलोगे सर थ्री फिफ्टी सेवन हो जाएगा। कितना हो जाएगा सर, थ्री फिफ्टी सेवन हो जाएगा। और उसमें से दो सौ तेरह में से आप इसे माइनस करना ज़रा, दो सौ तेरह में से आप इसको माइनस कर लो, तो इसमें से तेरह माइनस कर लो, बच जाएगा कितना चौवन, और यहाँ पे हो जाएगा वन फोर्टी सिक्स यहाँ पे। ठीक है, एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, ठीक है सही है, वन फोर्टी सिक्स है। अब जो भी हमारा आंसर होगा ना वो मेरे भाई क्या होगा, एचसीएफ। अब एचसीएफ निकालने का तरीका भी हम आपको बताए हैं। एचसीएफ निकालने का तरीका हमारा क्या होता है, एचसीएफ निकालने का तरीका हमारा हो जाता है इनका डिफरेंस। क्या हो जाता है मेरे भाई, डिफरेंस। अब ज़रा यहाँ पर इनका डिफरेंस देखना, तो आप क्या बोलोगे, बोलोगे सर यहाँ पर जो डिफरेंस आ रहा है वो दो सौ ग्यारह आ रहा है, और इनका डिफरेंस देखो ग्यारह से चार आपका आ गया, ठीक है, दस से पाँच, पाँच, और यहाँ कितना हो गया आपका दो सौ चौवन आ गया। यानी हमें एक ऐसी संख्या, अच्छा इसका भी डिफरेंस आप ले सकते हो अगर आप चाहो तो, कोई टेंशन की बात नहीं है। ये अगर आप डिफरेंस लोगे तो कितना हो जाएगा वन फोर्टी थ्री, ठीक है, और वन फोर्टी थ्री हमारा किसी से जा रहा है, ये नहीं जाएगा, सिक्स फिफ्टी सेवन, अच्छा अच्छा कहाँ के, अरे यार ये मैंने क्या कर दिया, 657 है भाई, माफ़ करना, यहाँ पर है ना 714, 657 है, एक सेकेंड, 657 है, 657 है, ठीक है। पाँच सौ चौवन से तैंतालीस गया, सही है, 511 है और ये 657 है, 213 है। अब यहाँ पर इसे माइनस करके देख लेते हैं भाई, इनका डिफरेंस ले लेते हैं तो कितना हो जाएगा, तो बोलोगे सर 146 हो जाएगा, और इनका डिफरेंस ले लो मेरे भाई तो कितना हो जाएगा, तो मेरे भाई 111 हो जाएगा। यानी वही बात है कि हमारी संख्या एक ऐसी होगी जो यहाँ पर इन दोनों का डिफरेंस आप इसका भी ले सकते हो, तो आपका फिर डिफरेंस कितना हो जाएगा, ये आ, देखो यहाँ पे सही लिया ना, ठीक है। अब यहाँ पर क्या करना है, हमें एक ऐसी संख्या देखनी है, हालांकि यहीं पर आप जो है बहुत तरीके से इसी पे भी आंसर दे सकते हैं, इसको देखने की ज़रूरत भी नहीं है। और इसीलिए ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैंने पहले भी कहा है कि या तो आंसर 146 होगा या इसी का कोई फैक्टर होगा। अगर हम यहाँ देखते हैं तो 146 दो से जाता है और 73 से जाता है, दो दूर दूर तक कहीं ऑप्शन में नहीं है, मात्र एक ही ऑप्शन है 73 है, तो हमारा करेक्ट आंसर कितना हो जाएगा, 73 हो जाएगा। तो ये एचसीएफ वाले जितने भी क्वेश्चन होते हैं हमारे तरीके से हमें क्या करना होता है, पूरी की पूरी पहले जो भी यहाँ पर कहा गया कि एक बड़ी से बड़ी संख्या जो इन सबको डिवाइड कर दे और हमारा ये रिमाइंडर दे, तो हमें वहाँ पर क्या करना पड़ेगा, पहले यहाँ पर इन सभी संख्याओं में से माइनस करके वो संख्या लिख देनी होगी और उनके बाद उनका एचसीएफ निकालना होगा। एचसीएफ निकालने का भी तरीका क्या होगा, डिफरेंस, इसका डिफरेंस इतना आया, इसकी लेने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती, हम सीधा सीधा आंसर जो है 146 या उसी के फैक्टर से दे देते तो 146 दो से भी जाता है और तिहत्तर से भी जाता है, ऑप्शन नंबर जो है तिहत्तर वाला हमारा करेक्ट आंसर हो जाता। तो आज हम लोगों ने एचसीएफ एलसीएम के काफ़ी क्वेश्चंस भी बीच बीच में देख लिया। इसके अलावा अगर हम और बात करते हैं तो ये हमारा सक्सेसिव डिवीजन का कुछ हमारा टाइप हो जाएगा जो हम लोग करेंगे कल की क्लास में। बड़े प्यारे प्यारे सवाल हैं। एक हमारा कुछ ऐसा भी सवाल है जिसको हम लोग देखेंगे, ये दो टाइप के क्वेश्चन है जो मेंस मेंस के हैं, बढ़िया सवाल है। एक जैसे एक क्वेश्चन ये देख लो, ये भी बहुत प्यारा क्वेश्चन है, ये थोड़ा सा समझा देता हूँ, इंपॉर्टेंट है। जब घनात्मक संख्या एक्स, वाई और जेड को इकतीस से भाग कर दिया जाता है तो शेषफल सत्रह, चौबीस और सत्ताईस होते हैं। ये संख्या को इकतीस से भाग करने पे क्या आएगा, देखो जैसे मानो x को आपने इकतीस से भाग कर दिया तो रिमाइंडर आपका कितना आ गया, सत्रह आ गया। उसी तरीके से जब आपने मेरे भाई y को इकतीस से भाग कर दिया तो रिमाइंडर आपका कितना आ गया, तो चौबीस आ गया। उसी तरीके से आपने z को इकतीस से भाग कर दिया तो रिमाइंडर आपका कितना आ गया, तो सत्ताईस आ गया। क्वेश्चन में मेरे भाई यहाँ पर कहा गया है कि ये four x minus two y plus three z, four x minus two y plus three z, अगर मेरे भाई इन सब को जो है इकतीस से भाग करूंगा तो रिमाइंडर कितना आएगा। तो कई बार आपके पेपर में ऐसा सवाल आता है, कई बार आपके पेपर में ऐसा सवाल आता है, तो आपको यहाँ पर वो संख्या नहीं पता करनी है, x का वो मान नहीं रखना है। आप सोचो x को जब इकतीस से भाग किए थे तो सत्रह आया था, x के दोगुने को भाग करोगे तो सत्रह का दोगुना, x के तीन गुने को भाग करोगे सत्रह का तीन गुना, x के चार गुने को भाग करोगे सत्रह का चार गुना। तो मेरे भाई बड़ा सिंपल सा काम आपको यहाँ पर करना है।
ठीक है, x को जब भाग किया था तो सत्रह आया था, तो x के चार गुने को करना है तो यानी सत्रह का चार गुना कितना हो जाएगा, अड़सठ हो जाएगा। उसी तरीके से यहाँ पर y का दोगुना किया गया तो चौबीस का दोगुना कितना हो जाएगा, तो अड़तालीस हो जाएगा। ठीक है, z का मेरे भाई कितना किया गया, तीन गुना, तो सत्ताईस का तीन गुना कितना हो जाएगा, तो इक्यासी हो जाएगा। इसको मेरे भाई इकतीस से भाग कर लीजिए तो ये कितना हो जाएगा, बीस और प्लस अस्सी यानी एक सौ एक, और एक सौ एक को जब इकतीस से भाग करोगे, इकतीस का तीन गुना नाइन्टी थ्री, कितना बच जाएगा मेरे भाई, तो आठ रिमाइंडर आएगा। करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा, option number B for Baahubali होगा। करेक्ट ऑप्शन कितना होगा, option number B for Baahubali होगा। तो जब संख्या का दोगुना करना है तो संख्या का दोगुना मत करिए, उसका रिमाइंडर दोगुना कर दीजिए। संख्या का तीन गुना करना है तो संख्या का तीन गुना मत करिए, उसके रिमाइंडर को तीन गुना कर दीजिए। इस बात का ध्यान रखिए। वैसे ही एक क्वेश्चन हमारा एक और है और ये क्वेश्चन हम आपको देते हैं होमवर्क, और मैं आप लोगों से उम्मीद करता हूँ कि आप इसका आंसर जो है हमारे प्यारे से कमेंट बॉक्स में देंगे। देखते हैं कौन बच्चा यहाँ तक इस वीडियो के एंड तक पहुँच पाया है, किसने मेरी पूरी की पूरी क्लास ली है और पूरी क्लास लेने के बाद, समझने के बाद कितने जो है मुझसे हार्ट ले जाते हैं यहाँ पर यूट्यूब में कमेंट करके। कमेंट करोगे तो मैं उस पर हार्ट भी दूंगा और रिप्लाई भी करूंगा, पक्का वाला प्रॉमिस है। ठीक है, तो आज का सेशन में हमारा मेरे भाई इतना ही था और ये जो है आपको इसकी प्रिंटेबल पीडीएफ हमारे टेलीग्राम से मिल जाएगी। हमारे दोनों टेलीग्राम है, maths by aditya ranjan और RANKERS GURUKUL। ठीक है, प्रिंटेबल पीडीएफ मिलेगी पूरी, जिनको आप प्रिंट करा के बहुत बढ़िया तरीके से तैयार कर सकते हो। बैचेस भी हमारे चलते हैं और सारे बैचेस हमारे कहाँ चलते हैं, तो आरजी विक्रमजीत एप्लीकेशन पर चलता है। ये आरजी विक्रमजीत एप्लीकेशन है, यहाँ से मैथ हो गया, रीजनिंग हो गया, इंग्लिश हो गया और आप एक तरीके से कॉम्बो बैचेस हो गए, सभी बैचेस को आप यहाँ से ले सकते हैं। और ये हमारा इंक्वायरी नंबर हो गया, इस पर आप इंक्वायरी कर सकते हैं। फिलहाल मैं चार मिनट प्रशांत सर का वक्त ले चुका हूँ, तो प्रशांत सर सॉरी, थोड़ा सा केक कटिंग में टाइम लग गया, इसी वजह से क्वेश्चन हमारा रह गया था। ठीक है, बाकी आप लोगों की क्लास अभी प्रशांत सर की स्टार्ट हो रही है, दस बजे से पढ़िए और डिटेल में कोई बैचेस में फिर बताते रहेंगे, बस बढ़िया से पढ़ाई करो। ठीक है, खुश रहो, मस्त रहो, मिलेंगे कल की क्लास में। टाइम याद रखना साढ़े आठ। ठीक है, love you all, take care, bye. और क्लास कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना।